हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा channel magnet brains IIT JEE और NEET में, और मैं अभिषेक अग्रवाल आपका JEE chemistry फैकल्टी लेकर आया हूं किल शॉर्ट कोर्स का पहला दिन का पहला चैप्टर, जिसमें पहला लेक्चर देखेंगे। अगले 40 दिन में खतरनाक तैयारी करने वाले और 40 दिन में आईआईटी JEE की प्रिपरेशन में 41वें दिन आग लगा कर आने वाले। तो वो आज पहला दिन है, वो आज डे वन है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं और जिस डे वन में हम पहला चैप्टर निपटाने वाले हैं some basic concepts of chemistry का। ठीक है, मैंने जैसा आपको बताया था हर बार कि पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्विक कंसेप्ट्स देखेंगे, हम लोग सारे कंसेप्ट्स को एक बार ग्लांस कर लेंगे, एक बार उस पर एक झलक मार लेंगे, उसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, और अल्टीमेटली हर एक दिन में एक चैप्टर हम निपटाएंगे और पूरा करते हुए 30-31 चैप्टर हैं तो वो सारे निपट जाएंगे। बीच बीच में रिवीजन की सीरीज आएगी और लास्ट में कंप्लीट रिवीजन की सीरीज आएगी जिसको हम पूरा करने वाले हैं। संपट पड़ी क्या भाई? तो डे वन में पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, some basic concepts of chemistry. अब इसमें देखेंगे सबसे पहली चीज कि मैटर क्या होता है। तो जैसा हमने पढ़ा है नाइन्थ क्लास से पढ़ा है कि भैया कोई भी चीज जिसका खुद का कोई मास होता है और खुद का कोई वॉल्यूम होता है, बोले तो स्पेस में रख दोगे तो कोई जगह को ऑक्यूपाई करेगा, कोई जगह घेरेगा, उसको हम मैटर बोल देते हैं। और मैटर क्या होता है, तीन पार्ट में क्लासिफाई होता है, सॉलिड्स, लिक्विड्स और गैसेस। अगर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन आपस में पार्टिकल के बहुत अच्छे हैं तो वो मॉलिक्यूल पास पास रहेंगे सॉलिड स्टेट में, थोड़े से वीक है तो थोड़े से दूर रहेंगे लिक्विड स्टेट में, और अगर बहुत ही वीक है तो बहुत दूर रहेंगे पार्टिकल्स, तो वो गैशियस स्टेट में होगा। तो मैटर को आप तीन पार्ट में क्लासिफाई करते हो, सॉलिड, लिक्विड और गैसेस। सॉलिड के बारे में it has definite volume and definite shape, liquids definite volume but not definite shape. Liquid के पास डेफिनेट वॉल्यूम तो है लेकिन खुद का शेप नहीं है भैया, जिस कंटेनर में उसे रखोगे वो उसका शेप ले लेगा। गैसेस के बारे में उनके पास ना खुद का डेफिनेट वॉल्यूम है ना ही खुद का डेफिनेट शेप है। तो ना डेफिनेट वॉल्यूम है, जिस रूम में रखोगे पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेगी और खुद का कोई शेप ही नहीं है। तो ये मैटर के क्या होगा भैया, अपने पास तीन टाइप हो गए। आगे चर्चा करते हैं on the basis of chemical composition. Chemical composition के आधार पे मैटर जो होगा वो तीन, सब्सटेंस जो होगा वो तीन टाइप में आइडेंटिफाई करा जा सकता है, या तो एलिमेंट या कंपाउंड या मिक्सचर। एलिमेंट क्या हो गया, वो सब्सटेंस जिसके पास, जिसको आप डिकंपोज नहीं कर सकते into simpler substances by chemical change, जैसे हाइड्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन, ये सब पीरियोडिक टेबल में रखे गए। अब जब ये पीरियोडिक टेबल में है तो आप इनको इनके सिंपलर सब्सटेंस में डिकंपोज नहीं कर सकते, ये सिंपलेस्ट फॉर्म में, मतलब इन एलिमेंट के अंदर उनके एटम्स है जो सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में, तो इन चीजों को हम एलिमेंट कहेंगे। कंपाउंड में these can be decompose into simpler substances, मतलब कंपाउंड को आप सिंपलर सब्सटेंसेस में डिकंपोज कर सकते हो, जैसे वाटर है, अब वाटर को बनाने में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का इस्तेमाल हुआ तो वो वापस से डिकंपोज हो जाएगा केमिकली हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, तो वाटर केमिकली डिकंपोज हो जाएगा किसमें, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में by chemical changes. Compound is always homogeneous, और याद रखना कंपाउंड हमेशा होमोजीनियस होंगे, मतलब उसमें जो भी एलिमेंट, डिफरेंट एलिमेंट्स मिलेंगे, वो डिफरेंट एलिमेंट्स होमोजीनियसली मिक्स होंगे और केमिकल कंपोजिशन के थ्रू कंपाउंड बनाएंगे। उनको तोड़ना भी केमिकल कंपोजिशन के थ्रू, केमिकल चेंज के थ्रू ही पड़ेगा और केमिकल चेंज के थ्रू ही वो वापस डिकम्पोज होंगे सिंपलर सब्सटेंस में। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है तो वो अगर टूटेगा तो कार्बन और ऑक्सीजन में टूटेगा, लेकिन केमिकल चेंज से टूट जाएगा, सिंपलर सब्सटेंस में टूट जाएगा तो कंपाउंड, नहीं टूटता तो एलिमेंट। मिक्सचर की बात करें, these have variable composition and variable properties due to the fact that the components retain their characteristic properties. तो इनके पास वेरिएबल कंपोजिशंस होती हैं और वेरिएबल प्रॉपर्टीज होती है, क्योंकि इनके जो कंपोनेंट्स होते हैं दे रिटेन देयर प्रॉपर्टीज, तो सारी प्रॉपर्टीज उस मिक्सचर के अंदर देखने को मिलेगी, इसलिए मिक्सचर के पास वेरिएबल कंपोजिशंस होती हैं और वेरिएबल प्रॉपर्टीज होती हैं। Components of a mixture can be separated by applying physical methods. अगर आप चाहो तो कंपोनेंट्स जो मिक्सचर के हैं, जिसने उस मिक्सचर को बनाया है, आप उनको सेपरेट कर सकते हो by physical methods. Physical method से सेपरेट किए जा सकते हैं। Every substance has unique property and these can be measured quantitatively and qualitatively. Her substance की अपनी एक यूनिक प्रॉपर्टी होती है और हर सब्सटेंस को आप चाहे एलिमेंट हो, कंपाउंड हो या मिक्सचर हो, आप उसको क्वालिटेटिवली भी और क्वांटिटेटिवली भी एनालाइज कर सकते हो, उसका एनालिसिस कर सकते हो। क्लियर हो गया? तो एलिमेंट, कंपाउंड और मिक्सचर के बारे में ये सारी बातें हैं। नेक्स्ट, अगर हम आगे बात करें physical quantities and their measurements में, तो physical quantities and their measurements में mass, length, time and temperature are physical quantities. These are expressed in numericals, in numerals with suitable units. Units may be basic, fundamental और डिराइव्ड। दुनिया की हर फिजिकल क्वांटिटी को आप किसी यूनिट से डिनोट करते हो, जैसे लेंथ को आप मीटर या किलोमीटर में नापते हो, मास को आप ग्राम और किलोग्राम में नापते हो, टाइम को आप आवर, मिनट या सेकंड में नापते हो। तो वो बेसिक यूनिट्स उनकी सात होती है फंडामेंटल क्वांटिटीज। उसके बाद सात फंडामेंटल क्वांटिटीज के अलावा उनकी डिराइव्ड यूनिट्स होती है। जैसे force is not a fundamental quantity, force बनता है मास इंटू एक्सेलरेशन के प्रोडक्ट से, तो फोर्स इंटू एक्सेलरेशन के प्रोडक्ट, मास इंटू एक्सेलरेशन की जो बेसिक यूनिट होगी उससे हमने फोर्स बनाया, तो force will be a derived physical quantity, but जो मास हो गया वो फंडामेंटल हो गई। Again acceleration is not a fundamental quantity, acceleration भी डिराइव्ड है, तो ऐसे फंडामेंटल क्वांटिटी से बनने वाली यूनिट्स जो होगी वो डिराइव्ड यूनिट्स होंगी। The SI system has seven basic units. As I said कि भैया एसआई सिस्टम के पास क्या होती है? सात बेसिक यूनिट्स होती है। एसआई सिस्टम के पास क्या होती है? Seven fundamental, seven basic units होती है। These units pertain to the seven fundamental scientific quantities. और ये सात यूनिट सात बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटीज की होती है। कौन कौन सी? मास की केजी होती है, लेंथ की मीटर होती है, टाइम की सेकंड होती है, इलेक्ट्रिक करंट की एम्पियर होती है, टेम्परेचर की केल्विन होती है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की कैडेला होती है, एंड अमाउंट ऑफ सब्सटेंस की मोल होती है। These are the fundamental units. मतलब in all we have Seven fundamental units, we have seven fundamental units और बाकी सारी यूनिट्स इससे डिराइव्ड हुई हैं, whereas other units are derived from it. तो बाकी जो यूनिट्स हैं, other units are derived from it. तो बाकी यूनिट्स को आपने इसमें से ही क्या करा है, डिराइव करा है। तो बेसिक फंडामेंटल यूनिट्स आपकी सात हैं, वो है ये सात, और इसके अलावा सारी यूनिट्स को आपने डिराइव करा है इन सातों का इस्तेमाल करके, ठीक है। तो सातों का इस्तेमाल करके आपने डिराइव करा है, बट ये सेवन फंडामेंटल यूनिट्स है जो एसआई सिस्टम मानता है, और इन सातों फंडामेंटल यूनिट्स के सात प्रोटोटाइप आपने एसआई सिस्टम का एक म्यूजियम है वहां पर रखे हुए हैं, प्रोटोटाइप रखे हुए हैं, म्यूजियम नहीं उसको बेसिकली बोलना चाहिए, बल्कि उसको कहना चाहिए कि वो सात प्रोटोटाइप का पूरा एक, अ, उन्होंने संग्रह करके रखा हुआ है एक जगह, और दुनिया के सारे ये सेवन मेजरमेंट्स इन्हीं को रेफरेंस मानकर किए जाते हैं। और इसके अलावा जो भी अदर यूनिट्स हो गई, जैसे तुम प्रेशर पढ़ते हो, फोर्स पढ़ते हो, स्पीड पढ़ते हो, एक्सेलरेशन पढ़ते हो, ये सारी चीजें डिराइव्ड यूनिट्स हो गई। These are the derived physical quantities, और इनकी जो यूनिट्स होंगी वो डिराइव्ड यूनिट्स होंगी। तो ये सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है, ये इंपॉर्टेंट चीज थी, ठीक है। आगे चलते हैं अगले पार्ट पर। The lowest temperature permitted in nature is, दुनिया में सबसे कम टेम्परेचर जो जहां तक हम पहुंच सके, जो जहां तक हम जा चुके हैं और वो अचीव कर चुके हैं, वो होता है एब्सोल्यूट जीरो। एब्सोल्यूट जीरो बोले तो जीरो केल्विन या minus two seventy three point one five degree Celsius. Absolute zero मतलब जीरो केल्विन, जो कि डिग्री सेल्सियस में minus two seventy three point one five होगा, और भैया केल्विन स्केल पे जीरो केल्विन होगा। तो जीरो केल्विन को एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर बोला जाता है because this is the lowest possible permitted temperature. इससे नीचे का टेम्परेचर अभी तक नहीं मिला है, ना पहुंचे ना परमिट है। Relation between Celsius and Kelvin हमें पता है, केल्विन, अ, का अगर टेम्परेचर आपको निकालना है तो सेल्सियस में 273.15 को ऐड कर दो। तो जैसे जीरो डिग्री सेल्सियस अगर आपके पास है तो वो केल्विन में 273.15 केल्विन होगा, लेकिन 100 डिग्री सेल्सियस अगर आपके पास है तो 100 प्लस 273.15 373.15 केल्विन हो जाएगा। In the same way Fahrenheit और सेल्सियस को भी कन्वर्ट कर सकते हो। अगर फ़ारेनहाइट में आपके पास कुछ है तो फ़ारेनहाइट में से 32 को माइनस करो, 5 बाय 9 में मल्टीप्लाई करो, वही वैल्यू आपकी डिग्री सेल्सियस में आ जाएगी। तो डिग्री सेल्सियस में it will be 5 by 9 times of 5 by 9 times of F minus thirty two. आप इसको उल्टा भी कर सकते हो, अगर आपको फ़ारेनहाइट में निकालना है और डिग्री सेल्सियस में दे रखा है तो पहले क्या करेंगे, nine by five times of degree Celsius करेंगे और इसमें एट लास्ट 32 ऐड कर देंगे। तो ये आपका सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट हो जाएगा, this is degree Celsius to Fahrenheit, और ऊपर वाला फ़ारेनहाइट टू डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। ये चीज होगी जो आपको देखना है। तो ये दो यूनिट्स होंगी अदर देन केल्विन। केल्विन के अलावा सेल्सियस और फ़ारेनहाइट भी टेम्परेचर की यूनिट होती है और इंटर कन्वर्ट आप इस तरीके से कर सकते हो। आगे चलते हैं।
The term precision, अब हम लोग बात करते हैं मेजरमेंट्स में, कई बार हम यूज करते हैं वर्ड प्रिसीशन। प्रिसीशन का मतलब क्या होता है? Precision refers to the closeness of the set of values obtained from identical measurements of a quantity. Precision is simply a measurable of reproductive, uh, reproductibility of an experiment. Precision is simply a measure of reproductibility of an experiment. अगर आप एक एक्सपेरिमेंट को बार-बार कर रहे हो, बार-बार कर रहे हो, बार-बार कर रहे हो, बार-बार कर रहे हो, जाहिर सी बात है केमिस्ट्री में माना जाता है भाई कि जब एक एक्सपेरिमेंट को आप बार-बार इतनी बार करोगे तो हर बार रिजल्ट आपको सेम नहीं मिलेगा। मतलब जो वैल्यू आपकी अगर कोई आ रही है उस एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट में, कोई न्यूमेरिकल वैल्यू अगर आ रही है तो वो न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी, कुछ डेसिमल पॉइंट्स आगे पीछे हर बार आएगी, हर बार चेंज होगा कुछ ना कुछ। तो जो क्लोजेस्ट सेट होगा, बार बार हमने जो एक्सपेरिमेंट किया उससे जो बार बार रिजल्ट निकाले, उस क्लोजेस्ट वैल्यू के सेट को हम प्रिसीशन कहेंगे, वो प्रिसीशन होगा। तो that is called as precision. Accuracy क्या होगी? A related term refers to the closeness of a single measurement to its true value. अब जो ट्रू वैल्यू है उसके क्लोजेस्ट कितनी है, मतलब हमें एक पता है कि इसकी एक ट्रू वैल्यू आती है इस एक्सपेरिमेंट की, अब हम उसके एक्सपेरिमेंट को बार बार कर रहे हैं तो उसके डेविएटेड कई वैल्यूज आ रही है, तो उसमें जो क्लोजेस्ट वैल्यू होगी that will be called as its accuracy. तो accuracy is a related term, refers to the closeness of a single measurement to its true value, how close that single value is with the true value of that experiment. तो इट मेजर्स द क्लोजनेस, और ये रिलेटिव टर्म है एक्यूरेसी, कि हमारा इसका आंसर इससे ज्यादा एक्यूरेट है, मतलब हमारा जो आंसर आया है अगर वो किसी और के आंसर से ज्यादा एक्यूरेट है, व्हाट डज दैट मीन, हमारा आंसर ट्रू वैल्यू के क्लोजेस्ट है, because accuracy is a measure of closest, uh, closeness of a true, uh, of our value with respect to the true value. It's a measure of closeness of our value with respect to true value. तो ये मेजरमेंट के लिए हम लोग एक्यूरेसी देखते हैं। तो प्रिसीशन और एक्यूरेसी दो टर्म होते हैं, बहुत ज्यादा यूज होते हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट यूज होता है केमिस्ट्री में वो होते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स। सिग्निफिकेंट फिगर्स ये बताते हैं कि किसी भी एक्सपेरिमेंट में जो कैलकुलेटिव वैल्यू आई है, जो कैलकुलेशन करने के बाद कैलकुलेटेड वैल्यू आई है कहना चाहिए, वो वैल्यू कितनी सिग्निफिकेंट है, कितनी इंपॉर्टेंट है, मतलब उसमें कितनी सर्टेनिटी है। And more is the, more are the number of significant digits, more will be, we call it as कि उतना ज्यादा हमने एक्यूरेट आंसर निकाला है। More is the number of significant digits, more accurate will be our answer. तो सिग्निफिकेंट डिजिट्स अपने आप में इंपॉर्टेंट है। सिग्निफिकेंट का मतलब होता है इंपॉर्टेंट, तो वो डिजिट्स जो इंपॉर्टेंट होते हैं उनको सिग्निफिकेंट मानते हैं। So significant figures are meaningful digits which are known with certainty, और we are how, how much we are certain about a particular value, वो उसके सिग्निफिकेंट डिजिट से पता चलेगा।
जैसे मैं कह दूं अगर 4 है, किसी का वैल्यू 4 है, कोई आंसर आ रहा है मेरा न्यूमेरिकल का 4, लेकिन मैं अगर उसको बोलूं कि नहीं मेरा 4.0 आ रहा है, या मैं उसको बोलूं नहीं मेरा 4.00 आ रहा है, या मैं उसको बोलूं नहीं मेरा 4.000 आ रहा है। अब आपके लिए तो आप बोलोगे सर तीनों बातें एक ही हैं, आप बोलोगे सर तीनों बातें एक ही हैं, तीनों में आंसर आप कहना चाहते हो 4 आता है, बट जो लास्ट वाला है वो मेरा सबसे ज्यादा सर्टेन वैल्यू है। लास्ट वाला जो है वो मेरा सर्टेन वैल्यू, क्यों? क्योंकि इसमें मैंने इंश्योर किया है कि 3 डेसिमल प्लेसेस तक 4 नहीं बदला है। पहले वाले में मैंने सिर्फ 4 लिख दिया, अब हो सकता है एक्सपेरिमेंट में आंसर 4.1 हो सकता है, 4.2 हो सकता है, 4.01 हो सकता है, 4.05 हो सकता, कुछ भी हो सकता है। तो ये 4 में तो सब लपेट लोगे, लेकिन भाई साहब जब मैं 4.000 कह रहा हूं तो व्हाट डज दैट मीन कि मैंने एक्यूरेटली आंसर निकालने की कोशिश की है, मैंने दावे के साथ बोला कि 3 डेसिमल तक कोई नंबर नहीं आएगा, 4.000 ही रहेगा, तो मैं इसमें ज्यादा सर्टेन हूं, ये मेरी सर्टेनिटी बता रही है आंसर की, तो ये ज्यादा सर्टेन हूं, और इसलिए सर्टेन हूं क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा वैल्यू तक इसका आंसर निकाला है, because it contains 4 significant figures, जबकि इसके पास सिर्फ 1 सिग्निफिकेंट फिगर है। तो जैसा हमने कहा था, more is the number of significant digits, more certain will be your answer, more accurate will be your answer. तो इसमें 4 सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, तो भैया ये ज्यादा सर्टेन होगा। So significant figures are meaningful digits which are known with certainty. These are the total number of digits in a number including last digit whose value is uncertain. इसमें सारे नंबर्स इंक्लूड होंगे, except, uh, also which also includes the last digit which is uncertain. मतलब सारे सर्टेन नंबर और लास्ट डिजिट भी हम इंक्लूड करेंगे जो अनसर्टेन है, जो हो सकता है हर बार एक्सपेरिमेंट करने पर अपना आंसर बदले, तो वो भी आपका सिग्निफिकेंट माना जाएगा। The uncertainty is indicated by writing the certain digits and the last uncertain digit. अब कैसे किसी कैलकुलेशन के या किसी ऑब्जर्वेशन या किसी एक्सपेरिमेंट के किसी रिजल्ट के सिग्निफिकेंट डिजिट्स की संख्या आप बता सकते हो, कैसे किसी रिजल्ट में आप सिग्निफिकेंट डिजिट्स बता सकते हो, इस पर अपन चर्चा कर लेते हैं। तो there are certain rules, significant digits को निकालने के लिए कुछ रूल्स हैं, उन्हीं रूल्स की हम यहां बात कर रहे हैं। पहला रूल क्या कहता है भाई, number from left to right and count all the digits starting with the first digit that is non zero. आप सारे डिजिट्स को काउंट करो right from the starting, but first non zero digit से स्टार्ट करोगे सारी numbering. First non digit zero, non zero digit से। नॉन जीरो मतलब जीरो नहीं होना चाहिए। अगर अगर स्टार्टिंग में जीरो आ गया तो आप उसको काउंट नहीं करोगे, बिकॉज दैट इज इनसिग्निफिकेंट, वो सिग्निफिकेंट नहीं होगा, नॉट सिग्निफिकेंट। अगर आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर रहे हो किसी में, जैसे सपोज करो आप कर रहे हो 11.1 और 4.34, तो you might get the answer 4, 4.51, 15.44. But your answer must contain the decimal places following the one in which the there is least decimal place. Like आपने दो एक्सप्रेशंस को ऐड करा, किस किस को? आपने 11.1 को ऐड किया, 1 डेसिमल प्लेस था, 1 डेसिमल प्लेस था। आपने फिर 4.34 को ऐड करा, it contains 2 decimal place, it contains 2 decimal place. अब आपका जो आंसर आएगा उसमें 1 डेसिमल प्लेस ही होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर इज 15.4। This is the correct answer. ये गलत है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है। क्यों? क्योंकि जिसमें सबसे कम डेसिमल प्लेस वाला एक्सप्रेशन होगा उसको फॉलो करेंगे। तो सबसे कम इसमें, क्योंकि इसमें एक डेसिमल प्लेस है, तो हम इसके हिसाब से आंसर लिखेंगे, तो ये हमारा आंसर होगा। क्लियर हो गई बात? अगर मान लो इसमें दो होते और ऊपर वाले में तीन होते, तो फिर हम दो वाले को आंसर अपने हिसाब से बनाते, क्योंकि दो डेसिमल प्लेस वाला सबसे कम डेसिमल प्लेस का नंबर है, तो वो हमारा आंसर हो जाता है यहां पर, ये हमारा आंसर हो जाता। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन का यही रूल है, the number of decimal places in the answer should not exceed the number of decimal places in either of the numbers. किसी भी नंबर के डेसिमल प्लेसेस को वो एक्सीड नहीं कर सकता, मतलब वो फॉलो करेगा सबसे कम डेसिमल प्लेसेस वाले एक्सप्रेशन को। मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में भी सेम है, बस इसमें याद रखना हमको सिग्निफिकेंट डिजिट्स उतने करने। अगर दो चीजों को मल्टीप्लाई कर रहे हो, सपोज करो आप 4.6 को मल्टीप्लाई कर रहे हो 3.75 से, so you might get some answer, कोई आंसर मिलेगा आपको। Answer should contain two significant figures, क्योंकि इसमें सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर जो है वो 3 है और वो 2 है इसके पास, तो your answer must contain, answer must contain two significant figures. आपके इस आंसर में सिर्फ दो ही सिग्निफिकेंट फिगर्स होने चाहिए, दो से ज्यादा नहीं होने चाहिए, क्योंकि सबसे कम वाला जो मल्टीप्लाई हो रहा है एक्सप्रेशन उसके पास सिर्फ दो ही सिग्निफिकेंट फिगर्स है। तो in multiplication and division the result should be reported to the same number of significant figures as that in the quantity with least numbers of significant figures. ठीक है, और इवन आपको राउंडिंग ऑफ भी करना है तो देयर आर सर्टेन रूल्स, क्योंकि आप जब सिग्निफिकेंट डिजिट्स तक राउंड ऑफ करोगे आंसर तो आपका 3 डेसिमल प्लेसेस तक आ सकता है, बट आपको उसको एक तक रखना है या 2 डेसिमल प्लेस तक रखना है, तो आपको आखिरी नंबर ड्रॉप करना पड़ेगा, आखिरी डिजिट ड्रॉप करना पड़ेगा। वो आखिरी डिजिट ऐसा नहीं कि अपन उठ के करें और बोले इसको ड्रॉप कर दो, इसको निकाल दो और आंसर बस इतना ही छोड़ दो। इस राउंड, इसे कहते हैं राउंडिंग ऑफ करना। और इस राउंडिंग ऑफ में भी कुछ नियम का, कुछ रूल्स का, कुछ रेगुलेशंस का पालन करना पड़ता है। राउंडिंग ऑफ का रूल सिंपल है, राउंडिंग ऑफ का रूल्स मैं आपको सिंपल बता देता हूं। राउंडिंग ऑफ का रूल्स क्या है कि अगर आपका नंबर जिसको ड्रॉप कर रहे हो वो 5 से बड़ा है तो पहले वाले नंबर में 1 ऐड कर देना। सो इस The last digit retained is increased by 1 only if the following digit is greater than or equal to 5 and is left as such if the following digit is less than 4 or equal to 4. अगर 5 से बड़ा नंबर ड्रॉप कर रहे हो तो उसके पहले का नंबर 1 से इंक्रीज कर देना, 1 यूनिट से इंक्रीज कर देना। अगर 5 से छोटा नंबर ड्रॉप कर रहे हो तो उसको एज इट इज रहने देना, मतलब उसको ड्रॉप कर देना और जो नंबर बचा उसको एज इट इज रहने देना। अगर जो नंबर ड्रॉप कर रहे हो वो 5 ही है तो 5 के आगे कुछ और लिखा है क्या, कोई और नंबर है, तो भी उसके पहले का नंबर 1 से इंक्रीज हो जाएगा और 5 ड्रॉप हो जाएगा। लेकिन 5 ड्रॉप कर रहे हो, एग्जैक्टली 5 ड्रॉप कर रहे हो, उसके बाद तो सारे ड्रॉप करोगे, लेकिन 5 ड्रॉप कर रहे हो लेकिन उसके आगे कुछ नहीं लिखा है, तो फिर 5 के पहले जो नंबर आएगा it has to be odd number, it has to be even number, sorry it has to be even number. तो वो 2 4 6 8 में कुछ होना चाहिए। अगर वो ऑड है तो आपको उसको इवन बनाना पड़ेगा बाय एडिंग 1, तो उसको इवन बनाना पड़ेगा बाय एडिंग 1। और अगर पहले से इवन है तो इवन ही रहने देंगे। ये कब? जब 5 को ड्रॉप कर रहे हो और 5 के बाद कुछ नहीं है तो, ठीक है, मतलब ड्रॉप होने वाला नंबर इटसेल्फ 5 है, 5 से बड़ा है तो, तो 1 ऐड ही करना है, 5 से छोटा है तो कुछ नहीं करना है। 5 है और आगे कुछ और नंबर नहीं है तो पहले वाले नंबर को इवन होना पड़ेगा, इवन बनाना पड़ेगा। अगर इवन है तो इवन रहने दो, अगर नहीं है तो प्लस वन ऐड कर दो। इस तरीके से ये सारे कैलकुलेशंस होंगे। तो ये राउंडिंग ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स था, जो उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया होगा। ठीक है, हम लोग क्विक कंसेप्ट देख रहे हैं एट अ ग्लांस, इसलिए इनको हम लोग सुपरफिशियली अभी देखते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं। Next we have laws of chemical combination. Chemical combination, दुनिया की हर केमिकल रिएक्शन एक पर्टिकुलर लॉज के सेट को फॉलो करती है, जिन लॉज के सेट को हम कहते हैं लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। इनमें मोटे रूप में 6 लॉज होते हैं। पहला लॉ होता है law of conservation of mass, जो एंटोनी लेवोशियर ने 1789 में दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जो रिएक्टेंट का मास है और जो प्रोडक्ट का मास है वो हमेशा सेम रहता है किसी केमिकल रिएक्शन में। न्यूक्लियर रिएक्शन में संभव नहीं होता क्योंकि न्यूक्लियर रिएक्शन में बहुत ज्यादा एनर्जी निकलती है, लेकिन केमिकल रिएक्शन में यह बिल्कुल पॉसिबल होता है क्योंकि total mass of reactant will be equal to total mass of product, mass of reactant will be equal to mass of product. तो जितना रिएक्टेंट का मास है उतना ही प्रोडक्ट का मास होगा, बीच में मास ना खत्म होगा ना बढ़ेगा। ये था law of conservation of mass, और इसी के दम पर हम इक्वेशन की बैलेंसिंग करते हैं। तो इस लॉ के हिसाब से therefore the balancing of equation is done, ताकि स्टीशियोमेट्री सेम रहे। Therefore balancing of equation is done so that so that balancing of equation is done so that क्या हो कि ये law of conservation of mass follow हो, ताकि स्टीशियोमेट्री सेम रहे। Second is law of constant और डेफिनेट प्रोपोर्शन। ये लॉ कहता है कि अगर कोई एलिमेंट बनाया है आपने, कोई कंपाउंड बनाया आपने दो एलिमेंट ए बी से, तो ए का जो मास लगा है एम ए और बी का जो मास लगा है M B, they always bears a simple and a definite ratio. इनके मासेस हमेशा डेफिनेट रेशियो कंबाइन होंगे, इररिस्पेक्टिव कि ए बी आपने किस मेथड से बनाया है।
ए बी अगर बना है तो उसमें मासेस का जो रेशियो होगा वो फिक्स होगा, जीवन में ए बी कभी भी बनेगा तो। जैसे एग्जांपल दे देते हैं वाटर का, अगर आपके पास वाटर है H2O, तो H2O में H और O दो एलिमेंट है जो इस्तेमाल हुए, H और O दो एलिमेंट है जो इस्तेमाल हुए, जिसमें H का वजन दो यूनिट, ऑक्सीजन का वजन 16 यूनिट इस्तेमाल हुआ है, तो ratio is one is to eight. This mass ratio will be definite and it is not dependent on the method with which H2O is being prepared. Water किस मेथड से बनाया गया है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वाटर को बनाने की सैकड़ों मेथड होती है, वाटर का सोर्स सैकड़ों होता है, लेकिन वाटर के अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो होगा ये हमेशा फिक्स्ड होगा। एक हाइड्रोजन के ग्राम को आठ ग्राम ऑक्सीजन लगेगा ही लगेगा जब भी वाटर बनाओगे। अगर आपके पास एक ग्राम हाइड्रोजन है तो उसके लिए आठ ग्राम ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए अगर उसको वाटर बनाना है तो। तो this is what we are having as a simplest ratio. दुनिया के हर कंपाउंड में उनके एलिमेंट के मास के रेशियो को ये डेफिनेट रेशियो बोलते हैं, डेफिनेट प्रपोर्शन बोलते हैं, इसलिए लॉ ऑफ डेफिनेट प्रपोर्शन बना है जो प्राउस्ट साहब ने दिया था 1799 में। इसके बाद आते हैं law of multiple proportion. Multiple proportion Dalton ने दिया था 1803 में। मल्टीपल प्रपोर्शन ये कहता है कि अगर मान लो कोई दो एलिमेंट्स दो से ज्यादा कंपाउंड बनाते हैं, जैसे सपोज करो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन दो कंपाउंड बनाते हैं, एक बनाते हैं वाटर और एक बनाते हैं H two O, O two, hydrogen peroxide, एक बनाते हैं वाटर H2O और एक बनाते हैं H2O2, hydrogen peroxide. अब इसमें हाइड्रोजन का जो मास है वो तो सेम है दोनों में, हाइड्रोजन का मास इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, लेकिन जो ऑक्सीजन का मास है इसमें एक यूनिट है तो 16 और इसमें दो एटम लगे हैं तो 32। तो ऑक्सीजन के जो मास का रेशियो है जो हाइड्रोजन के फिक्स्ड मास के साथ कंबाइन हो रहा है वो रेशियो सिंपल होल नंबर में आएगा, यानी कि रेशियो आ जाएगा वन इज टू टू का, यानी कि रेशियो आ जाएगा किसका, वन इज टू टू का। ये वन इज टू टू का रेशियो हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑक्सीजन अगर वन टाइम किसी हाइड्रोजन के मास से कंबाइन होकर एक कंपाउंड बनाता है तो अपने ट्वाइस मास, मतलब जितना उसमें कंबाइन हुआ था उसका डबल मास वो उतने ही हाइड्रोजन के साथ कंबाइन होकर कोई दूसरा कंपाउंड भी बना सकता है। यह होता है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। जैसे नाइट्रोजन के और ऑक्सीजन के पांच कंपाउंड बनते हैं, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन के पांच कंपाउंड बनते हैं, कौन कौन से? Nitrogen, nitric oxide, nitrogen dioxide, dinitrogen oxide, N two O three and N two O four, N two O five, ये पांच कंपाउंड बनते हैं। इसमें नाइट्रोजन के सभी फिक्स्ड मास अगर होंगे तो देखना ऑक्सीजन के मास का रेशियो आएगा sixteen is to thirty two is to forty eight is to sixty four, is to eighty, ये रेशियो आएगा। व्हाट डज दैट मीन? कि नाइट्रोजन के फिक्स्ड मास से, मतलब सेम मास है सब में, तो एक में ऑक्सीजन का वन टाइम वेट लग रहा है, दूसरे में दूसरा टाइम लग रहा है, तीसरे में थ्री टाइम लग रहा है, चौथे में फोर टाइम लग रहा है और पांचवें में फाइव टाइम लग रहा है। और अगर इतने टाइम्स ऑक्सीजन का वेट लग रहा है तो ऑक्सीजन उस नाइट्रोजन के फिक्स्ड मास के साथ कंबाइन होकर अलग-अलग कंपाउंड दे रहा है। So this is called as law of multiple proportion, कि एक ऑक्सीजन ही है लेकिन अपना मास वो दुगना, तिगना, चार गुना, पांच गुना करता जा रहा है नाइट्रोजन के फिक्स्ड मास के साथ और अलग-अलग कंपाउंड बना रहा है। ये पॉसिबल होता है क्योंकि लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन हर केमिकल फॉलो करता है। तो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन ये है। Then we have law of equivalent और called as law of reciprocal proportion, जो रिचर ने दिया था 1794 में। रिचर ने यह कहा था कि अगर तीन एलिमेंट कंपाउंड बनाएंगे, सपोज करो ए, बी और सी, ये तीन एलिमेंट है, तो पहले ए और बी ने बनाया ए बी और ए और सी ने बनाया ए सी, ए और सी ने बनाया ए सी। मान लेते हैं ए का मास फिक्स्ड है, तो बी का मास यहां लग गया एम वन और सी का मास लग गया एम टू, तो एम वन और एम टू का कोई रेशियो होगा एम वन अपॉन एम टू, जो ए के फिक्स्ड मास के साथ अलग-अलग कंपाउंड बनाया है। अब जब ये बी और सी आपस में कंबाइन होंगे और खुद एक कंपाउंड बनाएंगे बी सी, तो हो सकता है बी का तब मास लगे एम थ्री और सी का मास लगे एम फोर, तो वो जो मास का रेशियो होगा वो या तो इक्वल होगा या फिर उसी के कोई इंटीग्रल मल्टीपल में होगा। यानी कि जब, जब ए के फिक्स्ड मास के साथ बी और सी कंबाइन हो रहे थे ए बी और ए सी बनाने में, उस समय बी और सी का जो मास का रेशियो था वो या तो इक्वल होगा उस मास के रेशियो में जब बी और सी डायरेक्ट कंबाइन हो रहे हैं, या फिर उसी के इंटीग्रल मल्टीपल में होगा, उसी रेशियो का दुगना होगा, तीन गुना होगा, चार गुना होगा। यह होता है law of reciprocal proportion. This is called as law of reciprocal proportion. तो ये लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन है। Then we have fifth point which is called as law of combining volumes. Combining volumes होता है वो गेल्यूसेक्स ने दिया था 1808 में। इन्होंने ये कहा था कि it states that when gases combined are produced in a chemical reaction they do so in a simple ratio by volume provided all gases are at same temperature and pressure. मानकर चलें N2 अगर कोई गैस है H2 के साथ रिएक्ट कर रही है और बना रही है 2NH3, ये भी एक गैस है, ये भी एक गैस है, ये भी एक गैस है। अगर इसको बैलेंस करें तो N2 plus three H two gives two N H three हो जाता है। तो अगर ये रिएक्शन सेम टेम्परेचर और सेम प्रेशर पे हो रही है, मतलब सबका प्रेशर टेम्परेचर सेम है, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि नाइट्रोजन का एक वॉल्यूम हाइड्रोजन के तीन वॉल्यूम के साथ कंबाइन होगा और इसका दो वॉल्यूम बनेगा। मतलब इनके जो वॉल्यूम्स कंबाइन होंगे वो सिंपल रेशियो में होंगे कि इसका एक गुना वॉल्यूम इसके तीन गुना वॉल्यूम के साथ कंबाइन होगा और टोटल दो गुना वॉल्यूम अमोनिया गैस का बना देगा। ये होता है Gay Lussac's law of gaseous volume, जिसमें वॉल्यूम का रेशियो बड़ा सिंपल होता है। लास्ट लॉ आता है, कौन सा लॉ? Avogadro's law. Avogadro's law ये कहता है कि it says that equal volume of all gases at one temperature and pressure should contain equal number of molecules. अगर कोई सी भी गैस है, मान लो हाइड्रोजन गैस है, ऑक्सीजन गैस है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हीलियम है, अगर इन सारे गैसेस के टेम्परेचर सब जगह सेम है, प्रेशर सबका सेम है, प्रेशर और टेम्परेचर बिल्कुल सेम है एंड वॉल्यूम सबका सेम है, वॉल्यूम भी सबका क्या है, सेम है, सो इन सब गैसेस के मॉलिक्यूल्स भी क्या होंगे, बिल्कुल सेम होंगे। So all gases will have same number of molecules. All gases will have same number of molecules. तो हर गैस के जो मॉलिक्यूल्स की संख्या होगी वो भी क्या होगी, बिल्कुल सेम होगी। तो हर गैस के जो मॉलिक्यूल्स की संख्या होगी वो भी सेम होगी, क्योंकि सारी गैसेस में जो प्रेशर है, टेम्परेचर है और जो वॉल्यूम है वो सेम है, तो उनके मॉलिक्यूल्स की संख्या भी सेम होगी, या कहना चाहिए उनके मोल्स भी सबके सेम होंगे। और इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि गैसेस अलग-अलग नेचर की हैं, गैसेस कोई सी भी हो, उनके मोल्स और मॉलिक्यूल्स की संख्या सेम होगी। तो ये हो गया हमारे लॉस के बारे में। फिर आती है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, जो एटम के बारे में थ्योरी थी, जिसमें कहा गया था कि एटम इनडिस्ट्रक्टिबल है, एटम को कभी विनाश नहीं किया जा सकता, एटम को कभी डिस्ट्रक्ट, एटम से छोटा पार्टिकल पॉसिबल नहीं है, और एटम किसी भी सब्सटेंस का फंडामेंटल पार्टिकल है। ये थी डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। हालाँकि इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि बाद में न्यूक्लियर फिजन की रचना हुई, जिसमें एटम के अंदर से इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ऐसे करते करते छोटे छोटे सब एटॉमिक पार्टिकल्स निकाले गए, और जिससे यह साबित हो गया कि atom is no longer a smallest particle but yet again it's a fundamental particle. So atoms combine with each other to form compounds in a simple whole number ratio. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात थी कि अल्टीमेटली एटम ही होता है जो केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व होता है और वो कंबाइन होता है सिंपल होल नंबर रेशियो में टू फॉर्म अ कंपाउंड। दूसरी बात उनने जो करी, atoms of same elements are identical in mass and chemical properties. अगर सेम एलिमेंट है, हाइड्रोजन है, तो उसके अंदर जितने भी एटम्स है वो सब हाइड्रोजन के होंगे, जिनके मासेस और जिनकी प्रॉपर्टीज सब सेम होगी। उसके अलावा chemical reactions involve reorganisation of atoms, these are neither created not destroyed in a chemical reaction. किसी भी केमिकल रिएक्शन में अगर रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में सिर्फ एटम का अरेंजमेंट बदलेगा, पहले वो एटम किसी और के साथ लगा था, प्रोडक्ट में किसी और के साथ लग जाएगा। ये अरेंजमेंट बदलेगा, एटम ना तो नष्ट होगा ना पैदा होगा किसी भी केमिकल रिएक्शन में। तो ये थी हमारी डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के बारे में। तो ये समझ में आया एटम्स के बारे में। तो this was Dalton's atomic theory. अब इसमें क्या होगा, एटॉमिक मास के बारे में हम चर्चा करेंगे कि कार्बन 12 के वन ट्वेल्थ पार्ट से जो भी मास बना है वो वन you बना है, जिसको हम एक यूनिफाइड मास मान लेते हैं, जिसको एक एएमयू बोल देते हैं। किसे? कार्बन 12 से। मान लो ये कार्बन 12 का मेरे पास एटम है, कार्बन 12 के एटम के हमने 12 टुकड़े कर लिए। अगर 12 टुकड़े कर लिए हमने, 1 2 3 4 5 और ये 6, अगर हमने 12 टुकड़े कर लिए तो इस कार्बन 12 के 12वां टुकड़ा जो होगा, इस टुकड़े को हम कह देंगे one by twelfth part, one by twelfth part of C twelve atom. तो इसका जो मास होगा, इसका जो मास होगा उसको हम वन यूनिफाइड मास कह देंगे, या फिर हम उसको one A M U atomic mass unit कह देंगे, जिसकी वैल्यू ग्राम में 1.67 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम्स होती है। जितनी कितनी होती है, 1.67 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम्स होती है। तो ये वन ट्वेल्थ पार्ट होता है सी ट्वेल्व एटम का, यही एटॉमिक मास होता है। और अगर उसी मास को हम ग्राम में एक्सप्रेस कर लें तो वो ग्राम एटॉमिक मास बन जाता है। जैसे हाइड्रोजन का वन यूनिफाइड एक मास है, इसको अगर एक ग्राम कर दे तो ये ग्राम एटॉमिक मास हो गया। कार्बन का 12 यू होता है, अगर इसको हम 12 ग्राम लिख दें तो वो ग्राम एटॉमिक मास हो गया। नाइट्रोजन का 14 यू होता है, अगर उसको हम 14 ग्राम कर दें तो वो एक ग्रा, वो ग्राम एटॉमिक मास हो गया। ऑक्सीजन का 16 यू, एक एटम का वजन 16 यू होता है, यू की वैल्यू इतनी होती है, तो 16 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो बहुत बड़ा नंबर नहीं है, ये बहुत छोटा है, 16 से मल्टीप्लाई करोगे छोटा ही रहेगा, लेकिन इसको इतने सारे एटम्स इकट्ठे कर लो कि सब मिलकर 16 ग्राम दिखा दें तो ये ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा। उसी प्रकार मानकर चलो सोडियम की बात करें तो सोडियम का एक एटम 23 यू का है, तो 23 ग्राम में अगर पहुंच गया तो ये एक ग्राम एटॉमिक मास का हो जाएगा। और ये सब ग्राम एटॉमिक मास जो होते हैं इनको हम मोलर मास कहते हैं, क्योंकि ये सारे मासेस जो होते हैं ये एक मोल के मासेस होते हैं। तो these are also called as molar masses because when these atoms are equal to these many grams, अगर सब एलिमेंट इतने ग्राम के हो गए तो ये सारे एलिमेंट एक मोल कहलाएंगे। ये एलिमेंट्स हैं, इनके अंदर एटम्स बने हुए हैं, लेकिन ये सारे बहुत सारे एटम्स इकट्ठे हो गए तो एलिमेंट हो गए, क्योंकि इस ग्राम में बहुत सारे एटम्स इकट्ठे होंगे। वो जितने भी एटम्स इकट्ठे होंगे वो सब कहे जाएंगे एक मोल एटम्स, क्योंकि वो एलिमेंट एक मोल बन चुका है, क्योंकि वो अपने ग्राम एटॉमिक मास तक पहुंच चुका है। ये बात आगे मोल में हम और डिटेल में समझेंगे, लेकिन इसी में exact atomic mass will be equal to equivalent mass into valency, as most of the elements have isotopes, so their actual atomic mass is the average of atomic masses of all the isotopes. तो आपको एवरेज एटॉमिक मास निकालना पड़ता है जो उनके आइसोटोप्स पे आते हैं। आइसोटोप्स पर सपोज करो आपके पास क्लोरीन है एक 35.5 वाला और एक क्लोरीन है 37 वाला, बल्कि कहना चाहिए एक क्लोरीन है 35 वाला और एक क्लोरीन है 37 वाला। अब आपको एवरेज निकालना होता है, तो एवरेज निकालने के लिए आपको इसके ये दोनों आइसोटोप्स हैं। आइसोटोप्स मतलब same atoms having same atomic number but different mass number. एक का मास नंबर 35 है, एक का मास नंबर 37 है। तो इनके हम आइसोटोप्स कैसे, इनके हम मासेस कैसे निकालेंगे दोनों आइसोटोप्स के? तो पहले इनका परसेंटेज अबंडेंस पता होना चाहिए, तो ये पता चलेगा 75% है, ये पता चला हमको 25% है। अब इसका एवरेज एटॉमिक मास क्लोरीन का कैसे निकलेगा? Average atomic mass of chlorine कैसे निकलेगा? तो it will be equal to इसका परसेंटेज अबंडेंस इसके साथ मल्टीप्लाई, बोले तो 75 का मल्टीप्लाई 35 के साथ प्लस 25 का मल्टीप्लाई 37 के साथ, तो 25 मल्टीप्लाइड बाय 37, टोटल परसेंट है 100, तो 100 से डिवाइड करेंगे, ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे तो 3550 बाय 100 आएगा। सो दिस विल बिकम 35.5। इसलिए हम लोग क्लोरीन का जो मास मानते हैं वो 35.5 मानते हैं, because we consider this to be an average mass. तो ये क्लोरीन का 35.5 जो आता है वो इसका एवरेज मास आता है, जो उनके अबेंडेंस ऑफ आइसोटोप से निकलता है, और अबेंडेंस ऑफ आइसोटोप्स 100% वो क्वेश्चन में देते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें इक्विवेलेंट वेट की, तो इक्विवेलेंट वेट वो वेट होता है किसी भी एलिमेंट या कंपाउंड का जो क्या कर सकता है, कंबाइन या डिस्प्लेस हो सकता है वन पार्ट ऑफ हाइड्रोजन के साथ, आठ पार्ट ऑक्सीजन के साथ या 35.5 पार्ट क्लोरीन के साथ। तो अगर कोई एलिमेंट और कंपाउंड का कोई मास एक पार्ट हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर रहा है या आठ पार्ट्स ऑक्सीजन को डिस्प्लेस कर रहा है या 35.5 पार्ट्स क्लोरीन के डिस्प्लेस कर रहा है, तो वो उस एलिमेंट का जितना भी मास डिस्प्लेस कर पा रहा है वो मास उसका इक्विवेलेंट मास बन जाता है। एटॉमिक वेट और molecular weight upon N factor से आप इक्विवेलेंट वेट निकाल सकते हो। ये फॉर्मूला है, एटॉमिक वेट और मॉलिक्यूलर वेट आपको निकालना आता है। N factor is called as valency factor. N factor को हम क्या बोलते हैं? It's a valency factor. Valency factor मतलब हर सब्सटेंस का अलग-अलग वैलेंसी फैक्टर होता है। वैलेंसी फैक्टर सब चीजों का निकाला जाता है, जैसे किसी एसिड के लिए उसकी बेसिसिटी होती है जिसमें उसके कितने number of ionizable H plus ions है। एग्जांपल HCl की बेसिसिटी 1 है तो एन फैक्टर 1 है। H2SO4 के अंदर दो H प्लस होते हैं तो एन फैक्टर 2 है। H3PO4 के अंदर एन फैक्टर 3 होते तो, अ, H प्लस आयंस आयनाइजेबल 3 होते तो एन फैक्टर 3 हो गया। In the same way basis के अंदर उसकी एसिडिटी होगी, यानी कि कितने आयनाइजेबल OH माइनस आयंस होंगे। NaOH में एक OH माइनस आयन रिप्लेस हो सकता है तो 1 है। MgOH होल ट्वाइस में 2 रिप्लेस हो सकते हैं तो एन फैक्टर 2 है। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड में OH आयंस 3 रिप्लेस हो सकते हैं तो एन फैक्टर 3 है। तो जिसके जितने OH माइनस आयंस जिस बेस के रिप्लेस हो सकते हैं वो उसका एन फैक्टर होता है, और एन फैक्टर को ही हमें, एन फैक्टर से ही हमें एटॉमिक वेट और मॉलिक्यूलर वेट डिवाइड करना है, तभी हमारा इक्विवेलेंट वेट आ जाता है। तो ये हमारा इक्विवेलेंट वेट वहां पर बन जाएगा। एन फैक्टर किसी नमक का उसके ऊपर मौजूद कैटायन का चार्ज होता है। तो कोई भी चार्ज देख लो आप कैटायन का, जैसे Na2CO3 है तो 2Na plus CO3 2 minus, अब actually total charge is 2 plus, तो इसका एन फैक्टर हो गया 2। अगर आपके पास NaCl होता तो इसका एन फैक्टर हो जाता 1। अगर आपके पास एल्यूमिनियम क्लोराइड हो जाता AlCl3 तो इसमें प्लस थ्री का चार्ज आता है तो एन फैक्टर हो जाता 3।
तो जिसका जितना चार्ज आएगा वो चार्ज की वैल्यू उसका एन फैक्टर होगी। N factor for ions, ions के ऊपर तो चार्ज लिखा होता है, तो जो भी आयंस के ऊपर चार्ज होगा वो उसका एन फैक्टर होगा। जैसे क्लोराइड आयन में माइनस वन है तो वन इसका चार्ज है, ऑक्सीजन में टू माइनस है तो इसका एन फैक्टर टू है। अगर कोई नाइट्राइड है सपोज एन थ्री माइनस है तो इसका एन फैक्टर तीन है। इसके अलावा रिड्यूसिंग और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स में भी आपके चार्जेस आते हैं, तो वो, अ, रिड्यूसिंग और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स में भी आपके एन फैक्टर आते हैं। कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स कितने इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है या कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट्स कितने इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है वो उसका एन फैक्टर होगा। तो इक्विवेलेंट मास अगर आपको किसी भी ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग एजेंट का निकालना है तो उनका मॉलिक्यूलर मास ऊपर लिखना पड़ेगा upon number of electrons gain और लॉस बाय वन मॉलिक्यूल। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स गेन और loss by one molecule will be the number of electrons exchange, जो उसका एन फैक्टर होगा। इसलिए आपने मास को एन फैक्टर से डिवाइड करके इक्विवेलेंट मास निकाला है। This is the formula of equivalent mass. Concept clear हो गया? So this was the formula of equivalent mass. तो यहां से हम लोगों को एन फैक्टर समझ में आ गया। अब एन फैक्टर समझ में आ गया तो mole concept बड़ा आसान चीज है। mole concept बताता है आपको कि कितने सब्सटेंस के मास में कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स होंगे या कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स में कितना सब्सटेंस का मास आ जाएगा। यह बात हमको पता चलती है mole concept से। Mole is the amount of substance that which contains 6.022 into 10 की पावर 23 एवोगैड्रोस नंबर, because कोई भी एटॉमिक मास एलिमेंट के लिए अगर उसको ग्राम में लिख दोगे तो वो एक मोल हो जाता है, और कोई भी सब्सटेंस का मॉलिक्यूलर मास अगर उसको ग्राम में लिख दोगे, मॉलिक्यूलर मास ग्राम में लिख दोगे तो वो एक मोल हो जाता है। यानी कि मॉलिक्यूलर मास किसमें? ग्राम में। एटॉमिक मास भी किसमें? ग्राम में। अगर आप लिख देते हो तो वो एक मोल हो जाता है। अभी जैसे हमने एग्जांपल दिया था कि हाइड्रोजन की अगर हमने बात करी, हाइड्रोजन का एक एटम वन यू का है, लेकिन अगर उसको इतने एटम इकट्ठे कर लूं कि एक ग्राम आ जाए तो एक ग्राम कुछ नहीं होगा, वन मोल हो जाएगा। अब हमें यह पता करना है वन मोल में वो कितने एटम्स आए कि एक ग्राम हो गया, तो कुछ नहीं, वन यू होता है one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम्स, ये वैल्यू हमने देखी है। तो हम पता कर लेते हैं एक ग्राम में वन यू में एक एटम आता है, मतलब एक एटम इतने ग्राम में आता है, तो one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम्स में एक एटम आएगा। तो फिर वन ग्राम में कितने एटम आएंगे? One upon one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर एटम्स आएंगे। इतने एटम्स आएंगे। तो फिर इसको सॉल्व करेंगे तो व्हाट यू विल गेट, एक ग्राम में six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स आएंगे। और ये हमेशा एक मोल के लिए होता है एक ग्राम हाइड्रोजन के केस में। तो जिसका भी जो एटॉमिक मास होगा अगर उसको उतने ग्राम में लिखोगे तो इतने ही एटम्स आएंगे। इसलिए इस नंबर को एक मोल के अंदर मौजूद एटम्स की संख्या एलिमेंट के लिए और मॉलिक्यूल की संख्या कंपाउंड के लिए घोषित कर दिया जाता है। इसलिए यह नंबर कांस्टेंट आता है जिसको हम एवोगैड्रोस नंबर कहते हैं।
ये नंबर को हम एवोगैड्रोज नंबर कहते हैं और एवोगैड्रोज नंबर जो होता है it's a constant number and every time it is there in one mole. तो वन मोल एलिमेंट है तो उसके अंदर इतने एटम्स होंगे, वन मोल अगर कंपाउंड है तो उसके अंदर इतने मॉलिक्यूल्स होंगे। ये नंबर हमेशा फिक्स्ड होगा and this is how we can calculate this number. So mole is related to the mass of the substance, mole is related to the mass of the substance in grams, volume of gaseous substance and number of particles, therefore number of moles will be equal to mass of the substance upon molar masses. Molar mass मतलब एक मोल का मास। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है कि किसी का भी मोल अगर आपको निकालना है तो मोल्स के नंबर निकालने के लिए आपको given mass upon molar mass करना पड़ेगा। गिवन मास क्वेश्चन में हमेशा दिया जाएगा, मोलर मास आपको दिमाग से निकालना पड़ेगा क्योंकि मोलर मास आप एटम का निकालोगे एटॉमिक मास को ग्राम में लिख के और मॉलिक्यूल का निकालोगे मॉलिक्यूलर मास को ग्राम में लिख के। तो वो कंपाउंड के लिए उसके मॉलिक्यूलर मास को ग्राम में लिख दोगे तो मोलर मास आएगा। गिवन मास को मोलर मास से डिवाइड करोगे तो आपके मोल्स आएंगे। लेकिन अगर मान लो कोई गैस है जो एसटीपी पे रखी गई है तो volume of gas at STP upon 22.4 कर देंगे, क्योंकि 22.4 लीटर जो होता है वो एक मोल गैस, दुनिया की कोई भी गैस हो अगर वो एक मोल है और एसटीपी पे रखी है तो उसका वॉल्यूम 22.4 लीटर ही होगा। अब उस गैस का जितना आपको वॉल्यूम दिया गया एसटीपी पर वो रखो, डिवाइड कर दो 22.4 से, सीधा आपके मोल्स आ जाएंगे। या फिर आप नंबर ऑफ पार्टिकल से भी निकाल सकते हो। नंबर ऑफ पार्टिकल्स एसटीपी पर जितने दिए हुए हैं अपॉन एक मोल में जितने पार्टिकल्स होते हैं, कितने होते हैं 6.022 इंटू टेन की पावर 23, जिसको हम एवोगैड्रोज नंबर भी कहते हैं। तो आप क्या करो, 6.022 इंटू टेन की पावर 23 से डिवाइड कर दो given number of particles, given number of particles upon 6.022 into ten की पावर 23, आपके यहां से भी मोल्स आएंगे। तो मोल्स क्या हो गए आपके पास तीन फॉर्मूले, एक मास का, एक वॉल्यूम का, एक नंबर ऑफ पार्टिकल्स का। ये तीन फॉर्मूले आपके मोल्स के हो गए जो आपको इस्तेमाल करने होते हैं। तो these are the formula for moles. अब मोल्स पर बेस आपकी कई कुछ कंसंट्रेशन टर्म्स आती है, जिसमें सबसे पहले आता है परसेंटेज कंपोजिशन। परसेंटेज कंपोजिशन में क्या होता है, तो इसमें क्या होगा, मास ऑफ एलिमेंट, कोई भी कंपाउंड में आपको एलिमेंट का परसेंटेज निकालना होगा तो मास ऑफ एलिमेंट आपको बताना होगा कि इस एलिमेंट का इतना मास है upon molar mass of that compound, पूरे कंपाउंड का जो मोलर मास है वो लिखना होगा, और चूंकि ये परसेंटेज है तो इंटू हंड्रेड लगाना होगा। तो इससे क्या कर सकते हो आप, परसेंटेज कंपोजिशन बता सकते हो। जैसे सपोज करो कैल्शियम कार्बोनेट है आपके पास, जिसमें आपको परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ कार्बन बताना है। परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ कार्बन आपको कैलकुलेट करना है, परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ कार्बन। तो परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ कार्बन आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, यहां पर देखेंगे। आ, सबसे पहले परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ कार्बन, तो कार्बन परसेंटेज क्या लो हम निकाल रहे हैं, तो मास ऑफ एलिमेंट कार्बन एक ही है तो इसका 12 मास है, upon molar mass of calcium carbonate 100 होता है। कैसे पता, कैल्शियम का 40 होता है, तो एक ही कैल्शियम है 40, कार्बन का 12 होता है, ऑक्सीजन का 16 इंटू थ्री फोर्टी एट होगा, 48 प्लस 12 प्लस 40 will become 100। तो यहां से आपका टोटल इंटू 100 करेंगे परसेंटेज के लिए, 100 और 100 cancel, you will get 12 percentage. तो ये 12 परसेंटेज आपका क्या हो जाएगा, परसेंटेज कॉम्पोजिशन हो जाएगा कार्बन को लेकर। तो ये परसेंटेज कॉम्पोजिशन आता है। इसके अलावा जो बेहतरीन कंसंट्रेशन टर्म्स आती है वो हम कई बार यूज करते हैं, कई अलग-अलग जगह पे यूज करते हैं। जैसे आप mole concept में हम लोग ये भी देखेंगे कि इंपेरिकल फॉर्मूला कैसे निकाल सकते हैं, मतलब जो कंसंट्रेशन टर्म्स है उसमें तो मोल इस्तेमाल होता ही है, लेकिन कुछ इंपेरिकल फॉर्मूला और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला को निकालने में भी इस्तेमाल होता है। इंपेरिकल फॉर्मूला वो फॉर्मूला होता है जहां पर आपको किसी भी कंपाउंड के अंदर मौजूद एटम्स का सिंपलेस्ट रेशियो मिलता है। जैसे सपोज करो ग्लूकोज होता है C six H twelve O six, लेकिन इसमें आपको सिंपलेस्ट रेशियो अगर आपको निकालना है तो सिंपलेस्ट रेशियो में आप ये निकाल सकते हो कि इसमें जो कार्बन है वो 6 है, हाइड्रोजन जो है वो 12 है, ऑक्सीजन जो है वो 6 है। तो इनका जो सिंपलेस्ट रेशियो आपको देखने को मिलेगा that will be one is to two is to one. तो ratio will come out to be carbon is to hydrogen is to oxygen का ratio one is to two is to one आएगा, जिससे यह पता चलता है कि एक अगर कार्बन का एटम है तो उसके दुगने एटम्स होंगे हाइड्रोजन के और उतने ही एटम्स होंगे ऑक्सीजन के, क्योंकि ratio is coming out to be one is to two is to one. और इससे जो फॉर्मूला बनेगा जो इस रेशियो को दिखाएगा सी एच टू ओ, क्योंकि सी वन से एच टू से और ओ वन से मल्टीप्लाई होगा, तो सी एच टू ओ जो बनेगा this will be called as its empirical formula, क्योंकि इस फॉर्मूले से आपको पता चल रहा है कि सिंपलेस्ट रेशियो क्या है उस एलिमेंट का जो उस कंपाउंड में मौजूद है। कार्बन है 1 टाइम, हाइड्रोजन है 2 गुना, ऑक्सीजन है 1 टाइम, तो ये रेशियो आपको पता चलता है इंपेरिकल फॉर्मूला से। लेकिन जिस फॉर्मूला से एग्जैक्ट नंबर पता चलते हैं कि ग्लूकोज में कार्बन होते हैं 6, हाइड्रोजन होते हैं 12 और ऑक्सीजन होते हैं 6, उस फॉर्मूले को हम घोषित कर देते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में आपको एग्जैक्ट नंबर्स मिलते हैं, इंपेरिकल फॉर्मूला में आपको एग्जैक्ट रेशियो मिलता है, रेशियो मिलता है मौजूदा एलिमेंट्स के जो उस कंपाउंड में मौजूद है। अब अगर आपको निकालना है फॉर्मूला तो आपको बनाना पड़ेगा मॉलिक्यूलर फॉर्मूले का एक इक्वेशन जो होता है इंपेरिकल फॉर्मूले से n का मल्टीप्लाई, जहां n कुछ नहीं होगा, कोई भी इंटीजर होगा जो कि पॉजिटिव वैल्यू रखेगा, कोई भी इंटीजर होगा जो पॉजिटिव वैल्यू रखेगा। n की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, मॉलिक्यूलर मास, जो भी फॉर्मूला आपके पास है उसका molecular mass upon empirical formula mass, मतलब इंपेरिकल मास को डिवाइड कर सकते हो। जैसे ही आप डिवाइड करोगे you will get the value of n। तो n कुछ नहीं होगा, आपका n निकालने के लिए आपको मॉलिक्यूलर मास को डिवाइड करना पड़ेगा इंपेरिकल मास से। इंपेरिकल मास इंपेरिकल फॉर्मूले से निकलेगा, जैसे सी एच टू ओ का इंपेरिकल फॉर्मूला, ये इंपेरिकल फॉर्मूला है, इससे इंपेरिकल मास निकलेगा कार्बन का 12, हाइड्रोजन का 2, ऑक्सीजन का 16, तो टोटल मिलकर हो गए 30। तो 30 इधर इंपेरिकल मास आएगा। अगर यहां से हम इंपेरिकल मास निकालना चाहें तो 30 आएगा। यहां से अगर हम मॉलिक्यूलर मास निकालना चाहें तो मॉलिक्यूलर मास 180 आएगा। अगर हम n निकालना चाहेंगे तो n will be equal to 180 by 30, तो इस केस में n की वैल्यू आ जाएगी 6।
तो एन की वैल्यू 6 आएगी। मतलब इंपेरिकल फॉर्मूले में अगर 6 मल्टीप्लाई करेंगे तो मॉलिक्यूलर फार्मूला बनेगा। इंपेरिकल फार्मूला है C H two O, six multiply करो, कार्बन 6, हाइड्रोजन 12, ऑक्सीजन 6, C six H twelve O six वापस बन जाएगा। तो जैसे ही अपन इसमें 6 का मल्टीप्लाई करेंगे ये फॉर्मूला हमें वापस से मिल जाएगा। तो ये इंपेरिकल और मॉलिक्यूलर फार्मूला निकालने में भी मोल का कंसेप्ट का यूज होता है और मोल इंपेरिकल और मॉलिक्यूलर फार्मूला बनाने में हेल्प करता है। So this is the concept application of mole concept. Last application जो mole concept की आती है वो आती है स्टीशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स, यानी कि स्टीशियोमेट्रिक कैलकुलेशंस करने में। स्टीशियोमेट्रिक कैलकुलेशंस क्यों करे जाते हैं? क्योंकि एक बैलेंस्ड इक्वेशन से हमें यह पता चलता है कि रिएक्टेंट के इतने मोल आपस में रिएक्ट करें और प्रोडक्ट के इतने मोल बनाए हैं। नॉट नेसेसरली कि जितने मोल्स रिएक्ट करेंगे उतने ही मोल्स प्रोडक्ट में बनेंगे, मोल्स कम भी हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं, क्योंकि मोल्स आपके किसी रिएक्टेंट के अलग हो सकते हैं जो दूसरे रिएक्टेंट के अलग मोल से रिएक्ट करके प्रोडक्ट के और अलग मोल्स बना रहे हैं। तो मोल्स कभी भी जरूरी नहीं है सेम आए, लेकिन यह बात पता करना कि किसके कितने मोल्स रिएक्ट करके कितने मोल्स प्रोडक्ट बना रहे हैं, ये स्टीशियोमेट्री का पार्ट है जो केमिकल स्टीशियोमेट्री से पता चलती है और जिसके लिए सबसे पहले केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करना पड़ेगा। उसके बाद द मोल रिलेशनशिप लगाना पड़ेगा between different reactants and products. The mass mass relationship, mass volume and volume volume relationship are obtained between different reactants and products, और ये भी it's considered to be the one of the is considered to be one of the application of mole concept. तो इसको भी हम क्या मानते हैं, mole concept की एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन मानते हैं। So this will also be considered as application of mole concept. तो mole concept की ये भी एक एप्लीकेशन मानी जाती है। कंसेप्ट क्लियर हो गया सारी चीजों को लेकर, कोई डाउट तो नहीं है। So this was about the application of mole concept. इसके अलावा आगे हम चलते हैं तो हम लोग चर्चा करते हैं किसकी, लिमिटिंग रिएजेंट की। लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है कि कोई कई बार ऐसे मोल्स भी होते हैं रिएक्टेंट के जो प्रपोर्शन में नहीं होते। जैसे हमें पता है कि किसी के एक मोल को किसी के एक मोल चाहिए रिएक्ट होने के लिए, लेकिन वो जो एक मोल जिसको दूसरे के एक मोल चाहिए, सपोज करो ए और बी है, ए के एक मोल बी के एक मोल से रिएक्ट करते हैं, लेकिन बी अगर दो मोल दे दिया गया तो बी जरूरत से ज्यादा दे दिया गया, तो उसके मुकाबले ए भी दो मोल होना चाहिए था, लेकिन दो मोल ए नहीं है, ए एक ही मोल है, तो ए की मात्रा कम है रिएक्शन के हिसाब से, स्टीशियोमेट्री के हिसाब से। तो उस कंडीशन में जिसकी मात्रा कम होगी स्टीशियोमेट्री के हिसाब से उसको हम बोल देंगे लिमिटिंग रिएजेंट, और जिसकी मात्रा ज्यादा होगी उसको हम बोल देंगे एक्सेस रिएजेंट। सपोज करते हैं अगर हमारे पास वाटर बनाना है तो H two plus O two gives H two O. अब हमें यह पता है कि H two plus two O two will be H two, two H two plus O two will be two H two O. ये बैलेंस्ड इक्वेशन होगी, मतलब इससे क्लियर होगा कि हाइड्रोजन के दो मोल चाहिए ऑक्सीजन के एक मोल के साथ रिएक्ट करने के लिए ताकि दो मोल वाटर बन सके।
हाइड्रोजन के दो मोल मतलब चार ग्राम, ऑक्सीजन का एक मोल मतलब थर्टी टू ग्राम, ताकि दो मोल वाटर मतलब थर्टी सिक्स ग्राम वाटर बन सके। लेकिन मान लो ये तो चार ग्राम दिया हुआ है, लेकिन ये थर्टी टू नहीं दिया, ये ट्वेंटी फोर ग्राम दिया हुआ है, तो क्या होगा, ये जरूरत से कम दिया हुआ है, तो ऑक्सीजन हमारे लिए हो जाएगा लिमिटिंग रिएजेंट, और ये बच जाएगा तो ये हो जाएगा एक्सेस रिएजेंट। ये क्यों बच जाएगा? क्योंकि 24 ग्राम के हिसाब से सिर्फ ये तीन ग्राम ही इस्तेमाल होगा, क्योंकि चार ग्राम दे रखा है लेकिन 24 ग्राम O2 दे रखा है। अगर चार ग्राम ये है तो फिर उसको बत्तीस होना चाहिए, लेकिन वो थर्टी, ट्वेंटी फोर दे रखा है थर्टी टू की जगह, तो फिर ट्वेंटी फोर के हिसाब से ये तीन ही यूज होगा, तो इसका एक ग्राम बच जाएगा और हमारा ये एक्सेस रिएजेंट बन जाएगा। और फाइनल जो प्रोडक्ट होगा वो लिमिटिंग रिएजेंट के हिसाब से ही बनेगा, यानी कि तब तक बनेगा जब तक लिमिटिंग रिएजेंट खत्म नहीं होता, क्योंकि जिस पॉइंट पर लिमिटिंग रिएजेंट खत्म हो जाएगा हम कहेंगे हमारा प्रोडक्ट भी बनना बंद हो गया है, और प्रोडक्ट की पूरी मात्रा, पूरी वैल्यू, पूरा अमाउंट लिमिटिंग रिएजेंट के दम पे ही बनेगा। इसी में आपको एक और क्वेश्चन आता है रिएक्शन यील्ड निकालने के लिए। रिएक्शन यील्ड में आप एक्चुअल यील्ड निकालते हो कि एक्चुअली कितना प्रोडक्ट बना है, अपॉन थ्योरेटिकली आपको लग रहा था कितना बनेगा, एक्चुअली कितना बना है, क्योंकि एक्चुअली आपका कम बनेगा क्योंकि आपका कोई लिमिटिंग रिएजेंट आएगा, जबकि आपने थ्योरेटिकली सोचा था इतना तो बन जाता इस रिएक्शन से, तो वो थ्योरेटिकल इंटू हंड्रेड क्योंकि आप परसेंटेज में निकालते हो तो ये रिएक्शन यील्ड आप निकाल लोगे। तो इस तरीके से आप स्टीशियोमेट्री में लिमिटिंग रिएजेंट का पता लगाते हो, लिमिटिंग रिएजेंट के हिसाब से प्रोडक्ट बनाते हो और प्रोडक्ट के हिसाब से आप हर रिएक्शन की यील्ड निकालते हो। इस तरीके के सवाल भी JEE Mains में बिल्कुल आते हैं और बिल्कुल पूछे जाते हैं। इसके अलावा फिर अलग-अलग कंसंट्रेशन टर्म्स में भी मोल का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट कंसंट्रेशन टर्म है मोलारिटी। मोलारिटी कुछ नहीं होता, ये मोलारिटी हमेशा बताता है कि कितने मोल्स डिसॉल्व्ड है एक लीटर सोल्यूशन के अंदर। तो इसके लिए सिंपल फॉर्मूला जो लगता है वो लगता है moles of solute upon volume of solution. Volume of solution जो होगा वो लीटर में होगा, अगर मिलीलीटर में होगा तो लीटर में आपको उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो वो लीटर में कन्वर्ट करने के लिए आप उसको डिवाइड बाय थाउजेंड करोगे, जो न्यूमरेटर में जाके मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड हो जाएगा। तो मोलारिटी को हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, जिसका formula moles of solute upon volume of solution litre में होना चाहिए। बट जैसा मैंने अभी कहा कि अगर मिलीलीटर में है, एमएल में है, तो ऊपर हमें क्या करना पड़ेगा, थाउजेंड का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। This will be molarity. इसकी यूनिट जो होगी वो होगी मोल पर लीटर या फिर मोलार सोल्यूशन। ये मोलारिटी की यूनिट होती है। और मोल्स को कैलकुलेट करने के लिए हमें पता है गिवन मास हम अपॉन मोलर मास लगाते हैं। तो एक और फॉर्मूला यहां से हम बना सकते हैं गिवन मास और मोलार मास के टर्म्स में कि मोल्स को खोलकर लिख देंगे तो बन जाएगा given mass upon molar mass, given mass upon molar mass into thousand upon volume of solution in volume of solution in ml, क्योंकि ऊपर 1000 कर दिया मतलब हम ml में लिख रहे हैं। So this is all about the molarity, और मोलारिटी टेंपरेचर पे डिपेंड करती है क्योंकि इसमें वॉल्यूम आता है तो मोलारिटी 100% टेंपरेचर से चेंज हो जाएगी। इसके अलावा अलग कंसंट्रेशन टर्म जो आती है, इस, इसमें मोलारिटी की एक इक्वेशन ऑफ डाइल्यूशन भी बनता है कि अगर आप मोलारिटी किसी सोल्यूशन की निकालना चाह रहे हो उसको डाइल्यूट कर करके, तो डाइल्यूट करके आप टोटल वॉल्यूम तो बदलोगे, वॉल्यूम बढ़ेगा तो मोलारिटी घटेगी, वॉल्यूम घटेगा तो मोलारिटी बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि मोलारिटी आपने लिखी थी मोल्स अपॉन वॉल्यूम, तो वॉल्यूम अगर बढ़ेगा तो मोलारिटी घटेगी और अगर वॉल्यूम घटेगा तो मोलारिटी बढ़ेगी, because they are inversely proportional. But dilution करने पर मोल्स विल रिमेन कांस्टेंट, जो मोल्स हो जाएँगे इट विल रिमेन कांस्टेंट। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि मोलारिटी इंटू वॉल्यूम का जो प्रोडक्ट है वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, वो बदलने वाला नहीं है, वो कांस्टेंट रहेगा। तो मोलारिटी इंटू वॉल्यूम का प्रोडक्ट कांस्टेंट रहेगा। तो मान लो पहले डाइल्यूशन से पहले मोलारिटी थी M1 और बाद में वॉल्यूम था V1, बाद में मोलारिटी हो गई M2 और बाद का वॉल्यूम हो गया V2, लेकिन दोनों मोलारिटी इंटू वॉल्यूम कांस्टेंट रहेंगे पहले के और बाद के, इसलिए M1 V1 will be equal to M2 V2। इसे हम कहते हैं मोलारिटी इक्वेशन ऑफ डाइल्यूशन। अगर आप दो लेकिन मिक्सचर को मिला रहे हो आपस में, तो दो मिक्सचर को मिलाने के लिए रिजल्टेंट मोलारिटी जो आएगी वो टोटल नंबर ऑफ मोल्स आएँगे, जिसमें M1 V1 plus M2 V2 total moles add होंगे, अपॉन टोटल वॉल्यूम आएगा जो कि V1 plus V2 आएगा, क्योंकि it will always be equal to total number of moles. अगर दो मिक्सचर को आप ऐड कर रहे हो तो it will always be equal to total number of moles upon total volume. तो this will become total volume और ये आपकी आएगी रिजल्टेंट मोलारिटी, उस मिक्सचर की resultant molarity. So this will be your resultant molarity. तो ये आपकी रिजल्टेंट मोलारिटी आएगी। क्लियर हो गया? So this will become your resultant molarity. उसी के बाद मोलारिटी के अलावा एक और एक्सप्रेशन होता है जिसको हम मोलालिटी कहते हैं, जिसको स्मॉल एम से स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। Molarity is capital M, molality is small m, small m से डिनोट करते हैं, जिसमें आता है मोल्स ऑफ सॉल्यूट, यानी कि सॉल्यूट के कितने मोल्स हैं वो present per KG of the solvent. तो यहाँ पर डिनोमिनेटर में चेंज हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा मास ऑफ सॉल्वेंट। इंश्योर करेंगे कि मास जो होगा वो केजी में होगा, क्योंकि पर केजी सॉल्वेंट में जितने मोल सॉल्यूट के डिसॉल्व्ड है वो मोलालिटी होता है। तो अगर आपको मास कभी अगर आपको मास कभी ग्राम में दे दिया सॉल्वेंट का, तो आपको क्या करना है, उसको ग्राम में केजी में कन्वर्ट कर लेना है by dividing it by thousand, और अगर डिवाइड बाय थाउजेंड करोगे तो वो न्यूमरेटर में जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो अगर मास ऑफ सॉल्वेंट ग्राम में है तो आप इंटू थाउजेंड करके उसको कन्वर्ट कर लोगे। इसी तरीके से हम यहाँ से मोल्स को भी खोल सकते हैं। This is moles, moles of solute. Molarity हो मोलालिटी हो, दोनों में न्यूमरेटर में मोल्स ऑफ सॉल्यूट ही आता है, बस डिनोमिनेटर में अंतर आता है, क्योंकि यहाँ आ गया मास, यहाँ आ गया mass of solvent in gram और इनटू थाउजेंड पर केजी कर लिया, और वहाँ volume of solution per litre आया था। तो मोल्स को खोल के लिखते हैं, गिवन मास upon molar mass. Solute क्या होगा दोनों, गिवन मास भी और मोलर मास भी, तो given mass upon molar mass into thousand upon mass of solvent. तो मास ऑफ सॉल्वेंट किसमें, केजी में आना चाहिए, लेकिन थाउजेंड लिख दिया मतलब यहां पर अपन ग्राम में लिख सकते हैं क्योंकि वो जाएगा केजी में। तो ये आपका क्या हो जाएगी, मोलालिटी हो जाएगी, और यहां से आपकी ये एक मोलालिटी आ जाएगी। क्लियर हो गया। और मोलालिटी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है क्योंकि यहां पर मास है आपका, यहां पर आपका मास है तो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करेगा क्योंकि मास का कोई इंपैक्ट नहीं होता अगर आप टेम्परेचर कम ज्यादा करते हो तो। मास, वॉल्यूम सिर्फ इंपैक्ट होता है अगर टेम्परेचर चेंज करते हो तो। तो वॉल्यूम वाले टर्म्स, वॉल्यूम वाले कंसंट्रेशन टर्म्स चेंज होंगे, मास वाले कंसंट्रेशन टर्म्स जैसे मोलालिटी है ये चेंज नहीं होगा। तो हम ये बात यहां पर लिख देते हैं, it is this concentration term is independent of temperature, this concentration term is independent of temperature. तो this concentration term is independent of temperature. तो ये टेम्परेचर से बिल्कुल इंडिपेंडेंट होगा, टेम्परेचर पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करेगा मोलालिटी के बारे में। नेक्स्ट आती है नॉर्मेलिटी। नॉर्मेलिटी कैपिटल एन से डिनोट करते हैं और नॉर्मेलिटी कहलाई जाती है कि कितने ग्राम इक्विवेलेंट सॉल्यूट के डिसॉल्व्ड है, कितने ग्राम इक्विवेलेंट सॉल्यूट के डिसॉल्व्ड है एक लीटर सॉल्यूशन के अंदर। तो नॉर्मेलिटी को कैपिटल एन से डिनोट करते हैं and it is always equal to gram equivalents of solute dissolved in 1 liter of solution. Gram equivalents of solute dissolved in 1 liter of solution, तो अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। और क्योंकि लीटर में निकालना है एक लीटर के लिए, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें होना चाहिए, लीटर में। तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। तो अब, अब अगर हम मिलीलीटर में लिख दें तो फॉर्मूला बदल जाएगा, normality is equal to gram equivalents, gram equivalents upon volume of solution, किसमें, अगर एमएल में तो ऊपर थाउजेंड हो जाएगा। अगर ये एमएल में आ गया तो वैसे डिनोमिनेटर बाय थाउजेंड होना चाहिए डिवाइड बाय, लेकिन यहां पर वो न्यूमरेटर में चला जाएगा क्योंकि डिनोमिनेटर का डिवीजन न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई हो जाता है, तो वो इंटू थाउजेंड हो जाएगा। तो ये आपकी नॉर्मेलिटी आएगी। अब यहां पर हमको पता है ग्राम इक्विवेलेंट्स हम कैसे निकालते हैं। ग्राम इक्विवेलेंट्स हमें पता है given mass upon equivalent mass होता है। अगर आपको ग्राम इक्विवेलेंट्स अगर निकालना है किसी के, तो ग्राम इक्विवेलेंट्स क्या होंगे, given mass upon equivalent mass. तो gram equivalents will be equal to given mass, solute का गिवन मास, क्योंकि गिवन, जो ग्राम इक्विवेलेंट्स है वो सॉल्यूट के ही है, तो given mass upon equivalent mass, जो दोनों ही सॉल्यूट के होने चाहिए। और इक्विवेलेंट मास का हमें फॉर्मूला पता है, इक्विवेलेंट मास क्या होता है, molar mass upon n factor.
Molar mass upon N factor. N factor की अभी हमने चर्चा करी थी, वैलेंसी फैक्टर, तो वो molar mass upon N factor कर लेंगे। अब ये सारे फॉर्मूले अगर खोलकर लिखें तो सीधा नॉर्मेलिटी का एक फॉर्मूला और आ जाएगा हमारे पास। तो नॉर्मेलिटी का एक और फॉर्मूला आ जाएगा, क्या आ जाएगा? Given mass upon equivalent upon molar mass upon molar mass into thousand upon volume of solution, किसमें, एमएल में, इनटू एन फैक्टर। ये आपका नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला आ गया जो हम यहां लिखते हैं। तो ये नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला आ गया जो हम लिखते हैं। अब हमें पता है इसमें ये सारे फॉर्मूले को ओपन करने के बाद लिखा है हमने, मतलब ग्राम इक्विवेलेंट को खोल दिया, इक्विवेलेंट मास को खोल दिया, तो ये फाइनल फॉर्मूला आया है जो नॉर्मेलिटी का आप लिख सकते हो। लेकिन अब आपको पता है यहां पर given mass upon molar mass moles होगा, upon into thousand by volume of solution molarity होगा, मतलब ये दोनों मिलकर आपको क्या देंगे, मोलारिटी इंटू क्या करना पड़ेगा, यहां एन फैक्टर बस आपका नहीं आया तो इंटू एन फैक्टर लिखना पड़ेगा, ये हो जाएगी नॉर्मेलिटी। तो ये हो जाएगा relation between normality and molarity. क्या कि नॉर्मेलिटी जो होती है वो molarity multiplied by N factor होती है। एन फैक्टर बोले तो वैलेंसी फैक्टर। तो आप किसी भी सोल्यूशन के किसी भी क्वेश्चन में पहले मोलारिटी निकाल लेना, पहले मोलारिटी लपेट लेना, मोलारिटी को मल्टीप्लाई कर देना उसके एन फैक्टर बोले तो वैलेंसी फैक्टर के साथ, तो आपको क्या मिल जाएगा, नॉर्मेलिटी आ जाएगी। तो ये नॉर्मेलिटी आएगी, नॉर्मेलिटी को कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। और ये बात बिल्कुल याद रखना कि नॉर्मेलिटी टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी, क्योंकि इसमें भी वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आता है, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आता है तो इसमें भी वो टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। So this was about the normality. So it is defined as the number of gram equivalents of solute dissolved per liter of the solution as the number of milligram equivalents of a substance per milliliter of solution, या फिर मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स पर एमएल, या फिर ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर, दोनों नॉर्मेलिटी होगा। अगर आप ग्राम इक्विवेलेंट्स पर लीटर निकालते हो तो भी नॉर्मेलिटी है, और अगर आप मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकालते हो तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट सॉल्यूट के आप निकाल लो पर एमएल, तो यहां पर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन एमएल में ही रखना, ऊपर थाउजेंड भी मत लगाना, क्योंकि आप मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल रहे हो। तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स एक एमएल में कितने वो निकाल लोगे तो भी आप नॉर्मेलिटी निकाल रहे हो, या फिर ग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल लोगे लीटर में, एक लीटर में कितने तो भी आप नॉर्मेलिटी निकाल रहे हो, तो ये नॉर्मेलिटी होगा। So example 0.12 normal H2SO4 means a solution which contains 0.2 gram equivalents of H2SO4 per liter of solution. This also includes 0.12 milligram equivalents will be uh, there in 1 ml of solution. 1 ml of solution. तो ये ईच मिलीलीटर में कंटेंट होगा।
तो it will be gram equivalents of solute upon volume of solution in litre. Litre में करने के लिए थाउजेंड का डिवाइड डिवीजन होगा, लेकिन जो ऊपर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो इनटू थाउजेंड होगा। So this is all about normality. तो ये आपकी नॉर्मेलिटी हो जाएगी। इसके अलावा नॉर्मेलिटी के अलावा अगर हम नॉर्मेलिटी की इक्वेशन ऑफ डाइल्यूशन देखें तो इसमें भी ग्राम इक्विवेलेंट सेम होंगे जैसे मोलारिटी में हुआ है। तो ग्राम इक्विवेलेंट्स कैसे निकलते हैं? नॉर्मेलिटी क्या होती है? Gram equivalents, gram equivalents upon volume of solution. तो अगर हम नॉर्मेलिटी को मल्टीप्लाई कर दे वॉल्यूम से, नॉर्मेलिटी को मल्टीप्लाई कर दे वॉल्यूम से, तो ग्राम इक्विवेलेंट्स आएगा सल्यूट के, और डाइल्यूशन करने पर सल्यूट के ग्राम इक्विवेलेंट्स कभी चेंज नहीं होंगे, क्योंकि डाइल्यूशन मतलब आप सॉल्वेंट मिला रहे हो, सॉल्वेंट मिला रहे हो मतलब सल्यूट के साथ तो कोई चेंजेस नहीं कर रहे हो, और ग्राम इक्विवेलेंट सल्यूट के होते हैं, तो सल्यूट के साथ जब कोई चेंज नहीं कर रहे हो तो ग्राम इक्विवेलेंट्स डाइल्यूशन में हमेशा सल्यूट के सेम होंगे, डाइल्यूशन से पहले और डाइल्यूशन के बाद दोनों में वो सेम होंगे, तो वो चेंज नहीं होंगे बिल्कुल भी। क्लियर हो गया? तो ये बात याद रखना कि जब आप सॉल्वेंट मिलाते हो, डाइल्यूशन करते हो तो वॉल्यूम बढ़ता है, वॉल्यूम बढ़ेगा तो नॉर्मेलिटी घटेगी, वॉल्यूम घटेगा तो नॉर्मेलिटी बढ़ेगी, लेकिन ग्राम इक्विवेलेंट्स को कोई चेंजेस नहीं आएंगे, वो सेम रहेंगे। तो इसलिए अगर मानकर चलो मेरे पास एक सोल्यूशन था जिसके ग्राम इक्विवेलेंट डाइल्यूशन से पहले N1 V1 थे, N1 into V1, और डाइल्यूशन के बाद उसके ग्राम इक्विवेलेंट्स N2 V2 से निकले, लेकिन डाइल्यूशन के पहले और डाइल्यूशन के बाद दोनों ग्राम इक्विवेलेंट सेम रहेंगे, क्योंकि डाइल्यूशन करते वक्त आपने सॉल्वेंट को ऐड किया, सॉल्यूट को ऐड नहीं किया, तो उसके ग्राम इक्विवेलेंट नहीं बदलेंगे, इसलिए N1 V1 will be equal to N2 V2। लेकिन अगर आप मानकर चलिए दो सोल्यूशन को ऐड कर रहे हो तो जो रिजल्टेंट नॉर्मेलिटी आएगी वो आएगा टोटल ग्राम इक्विवेलेंट्स, रिजल्टेंट जो नॉर्मेलिटी आएगी वो आएगी total gram equivalents upon total volume, total gram equivalents upon total volume. तो resultant normality will be total gram equivalents. मान लीजिए दो सोल्यूशन है तो पहला ग्राम इक्विवेलेंट N1 V1, दूसरे का N2 V2, दोनों को ऐड कर दिया ग्राम इक्विवेलेंट्स को, total volume V1 plus V2। तो ये आपकी रिजल्टेंट नॉर्मेलिटी आएगी, जो दो सोल्यूशन जिसके ग्राम इक्विवेलेंट्स एक में N1 V1 है, दूसरे में N2 V2 है, उसकी ये रिजल्टेंट नॉर्मेलिटी मिलेगी। This is resultant normality. Clear हो गया? तो ये आपकी रिजल्टेंट नॉर्मेलिटी आ गई और ये नॉर्मेलिटी का एक्सप्रेशन होता है। तो यहां पर नॉर्मेलिटी कंप्लीट होती है। उसके बाद आता है mole fraction. Mole fraction simple is the fraction of moles. मानकर चलिए अगर आपके पास एक कंटेनर है और एक कंटेनर में दो चीजें आपने मिलाकर रखी हैं, एक कोई सब्सटेंस मिला रखा है आपने ए जिसके एन ए मोल्स हैं, ए के मोल्स आपको पता चल जाएंगे एन ए मोल्स हैं, और दूसरा सब्सटेंस आपने इसी में मिला रखा है that is B जिसके एन बी मोल्स हैं। तो अगर आपको मोल फ्रैक्शन निकालना है ए का तो उसको काय से डिनोट करते हैं, which is moles of A Moles of A upon total moles, total number of moles जितने होंगे वो, तो मोल्स ऑफ ए कितने हैं N A upon total moles कितने हैं N A plus N B. उसी तरीके से अगर आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ बी निकालना है तो it will be moles of B, B के कितने मोल्स है वो निकाल लो, moles of B upon total number of moles, तो अपॉन टोटल मोल्स हमने निकाल लिए बी के, तो कितने आ गए total moles of A, moles of B कितने आ गए एन बी, और टोटल मोल्स कितने आ गए N A plus N B. तो ये आपका मोल फ्रैक्शन होगा। अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे फॉर अ बाइनरी सोल्यूशन, मतलब दो ही लोग हैं सिर्फ सोल्यूशन में, तो दोनों का जो मोल फ्रैक्शन होगा वो हमेशा यूनिटी यानी कि वन के बराबर होगा, यानी कि chi A plus chi B equal to one होगा। अगर आप ये कह सकते हो कि तीन लोग मिले थे ए बी सी, तीन टाइप के सब्सटेंसेस के मोल्स मौजूद थे, तो फिर तीनों का मोल फ्रैक्शन वन के बराबर होगा, chi A plus chi B plus chi C. चार होंगे तो chi A plus chi B plus chi C plus chi D, चारों का जो मोल फ्रैक्शन होगा वो वन के बराबर होगा। तो ये chi A plus chi B equal to one होंगे, यानी कि ये आपका is always equal to one, तो the sum of mole fractions of the component is always equal to one, तो ये इक्वल टू वन है। यहां पर पूरी तरीके से हम कह सकते हैं कि हमारा थ्योरी पार्ट जो है वो पूरा कंप्लीट हो गया है, पूरा थ्योरी पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है, पूरे क्विक कंसेप्ट्स को हमने देख लिया है, बहुत जल्दी समझ लिया है। अब सवाल लगाने का समय आ गया है, यानी कि अब हम अपने किल शॉट के इस 40 डे के कोर्स में डे वन को हम लोग करने वाले हैं, सवाल लगाने वाले हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगाने वाले हैं। अब इनकी हम चर्चा करेंगे। तो let's move to the most important question. सबसे पहले आते हैं हम लोग किस पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पहला क्वेश्चन ये आपके सामने, इस क्वेश्चन का पहले आप स्क्रीनशॉट ले लें, पहले इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश करें, नहीं बनेगा तो वहां पर मैं हूं, पहले आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करेंगे। पढ़ लिया क्वेश्चन? क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठा के लाएं। ये नहीं कह रहे कि बिल्कुल डायरेक्ट यही सवाल आएगा, लेकिन इसी कंसेप्ट से जुड़ा हुआ सवाल बिल्कुल आ सकता है। यहां से जो कंसेप्ट क्लियर होगा उस कंसेप्ट से जुड़ा हुआ सवाल जरूर आपको पूछा जा सकता है, तो उस सवाल की हम यहां पर चर्चा करते हैं। पहला पूछा गया है क्वेश्चन में, ध्यान से देखेंगे, amount of FeSO4 NH4 whole twice SO4.6H2। कुछ नहीं भाई, ये मोहर सॉल्ट है, ये क्या है अपना मोहर सॉल्ट है, ठीक है, जिसका मोलार मास आपको दे रखा है 392, मतलब इसका मोलार मास आपको दे रखा है 392 ग्राम पर मोल है, which must be dissolved and diluted to 250 ml to of solution। मतलब 250 ml solution में कितना अमाउंट इसका डिसॉल्व होगा, so as to prepare an aqueous solution of density 1 gram per ml, that is 1 ppm Fe plus 2 by weight is।
समझ आया? वो पूछ रहे हैं इस मोहर सॉल्ट का कितना अमाउंट आप डिसॉल्व करोगे 250 ml solution में, ताकि एक ऐसा सॉल्यूशन प्रिपेयर हो जिसकी डेंसिटी 1 ग्राम पर ml हो और जिसमें 1 ppm Fe plus two मौजूद हो, जिसमें 1 ppm Fe plus two मौजूद हो। तो अब यहां पर मेरी बात को ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात यह होती है कि हमको यहां से कैलकुलेट यह करना है कि कितना अमाउंट FeSO4 का हम डिसॉल्व करेंगे अगर हमें 1 ppm Fe plus two by weight चाहिए तो। तो देखो Fe इसमें कितने एटम से एक एटम है और मोहर सॉल्ट का मोलर मास है 392। इसका मतलब यह हुआ कि 56 ग्राम Fe मौजूद रहता है 392 ग्राम मोहर सॉल्ट में, 392 ग्राम मोहर सॉल्ट में। कितना? 56 ग्राम Fe मौजूद रहता है 392 ग्राम मोहर सॉल्ट में। तो 56 ग्राम आयरन का मास है क्योंकि एक एटम है Fe का, और Fe का जो एटॉमिक मास होता है जो 56 यू होता है, जिसको हमने ग्राम में लिख लिया तो 56 ग्राम हो गया, जो मोलर मास बन गया। तो 56 ग्राम Fe present है 392 ग्राम मोहर सॉल्ट में। अब हमारे पास सोल्यूशन कितना बनाना है, 250 ml, और वो भी सोल्यूशन कैसा, जिसकी डेंसिटी 1 ग्राम पर ml हो। मतलब डेंसिटी हमें सोल्यूशन की दे रखी है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन हमें दे रखा है 1 ग्राम पर ml, और वॉल्यूम बोल दिया गया है, वॉल्यूम वो वाला चाहिए सॉल्यूशन का। कौन सा सॉल्यूशन है वॉल्यूम का, मतलब कौन सा सॉल्यूशन का क्या वॉल्यूम है, सो that will be 250 ml, 250 ml है। तो एक काम करते हैं, यहां से हम निकाल लेते हैं सॉल्यूशन का mass, mass of solution, mass of solution will come out to be density into volume. Density 1 है, 250 ml है, तो it will become 250 ग्राम। तो भैया मास ऑफ सॉल्यूशन आ गया कितना, 250 ग्राम। सॉल्यूशन का मास आ गया कितना, 250 ग्राम, 250 ग्राम। ठीक है। अब हमें यह पता है ये जो 56 ग्राम आयरन है 392 ग्राम मोहर सॉल्ट में, वो ये आयरन रखना चाहता है जो 1 ग्राम हो 10 raised to the power 6 gram solution में, क्योंकि 1 पीपीएम का मतलब क्या है, 1 पीपीएम का मतलब क्या है कि अगर सोल्यूशन का मास, अगर सोल्यूशन का मास 10 लाख ग्राम होगा, 10 लाख ग्राम होगा तो उसमें Fe का मास, बल्कि Fe ion का मास बोलना चाहिए, वो एक होना चाहिए, 1 ग्राम।
और एक ग्राम Fe plus two ion कहां से मिलेगा? मोहर सॉल्ट से, जिसमें 392 में 56 मिलता है। तो पहले हम ये निकाल लेते हैं कि एक ग्राम Fe को बनाने के लिए, निकालने के लिए आपको मोहर सॉल्ट कितने ग्राम लगेगा। तो यहां से पहले अपन ये निकाल लेते हैं कि एक ग्राम Fe को कितना लगेगा। तो यहां से देखेंगे, यहां से एक ग्राम Fe को बनाने के लिए मोहर सॉल्ट कितना लगेगा? 392 अपॉन 56 ग्राम। ये किसका लगेगा? मोहर सॉल्ट का, मोहर सॉल्ट का। और एक ग्राम Fe आपका कितने सोल्यूशन से बनेगा? 10 raised to the power 6 ग्राम के सोल्यूशन से। तो 10 की पावर 6 ग्राम का सोल्यूशन एक ग्राम Fe बनाएगा, जो मोहर सॉल्ट मांगेगा, डिमांड करेगा 392 बाय 56। जो मोहर सॉल्ट की डिमांड करेगा 392 बाय 56 ग्राम की। मतलब मोटे रूप में अब हम ये कह सकते हैं, मोटे रूप में हम ये कह सकते हैं कि 10 की पावर 6 ग्राम अगर सॉल्यूशन का मास है, 10 की पावर 6 ग्राम अगर सॉल्यूशन का मास है, 10 की पावर अगर 6 ग्राम सॉल्यूशन का मास है, तो इसमें 392 अपॉन 56 ग्राम मोहर सॉल्ट का मास लगेगा, मोहर सॉल्ट का मास लगेगा। मोहर सॉल्ट समझ गए? ये मोहर सॉल्ट था जिसका वो अमाउंट पूछ रहे हैं। लेकिन हमें 10 की पावर 6 ग्राम का सोल्यूशन बनाना ही नहीं, हमें तो 250 ग्राम का बनाना है। बनाना एक्चुअली 250 एमएल का है, 250 एमएल बोले तो 250 ग्राम, क्योंकि डेंसिटी 1 है। तो अगर 10 की पावर 6 ग्राम में इतना मोहर सॉल्ट लगेगा जिसमें 1 ग्राम आयरन मौजूद होगा, 1 ग्राम आयरन मौजूद होगा, तो फिर हमें यह बताना है कि भैया 250 ग्राम सोल्यूशन के मास में कितना मोहर सॉल्ट लगेगा। तो 250 ग्राम मास ऑफ सोल्यूशन अगर आपको चाहिए, 250 ग्राम सोल्यूशन का मास चाहिए, तो it will become 392 upon 56 into 10 की पावर 6 इंटू 10 की पावर 6 इंटू ऊपर आ जाएगा 250। ये आ गया पूरा। सॉल्व कर लेते हैं इसको। 392 इंटू 250, 10 की पावर 6 नीचे डिनोमिनेटर में, तो ऊपर चला जाएगा 10 की पावर माइनस 6, तो ऊपर चला गया तो इट विल बिकम 10 की पावर माइनस 6, 10 की power minus 6, 392 into 250, so we have 392 into 250 divided by, कैलसी ले लेते हैं इसके लिए, so it will become 392 into 250 divided by, it will be divided by 56, तो डिवाइडेड बाय 56, 1750, 1750 into 10 की पावर माइनस 6 ग्राम आपको मोहर सॉल्ट का लगेगा।
समझ आया? ये आपका आंसर है 1750। अब हमारा जो आंसर दिया हुआ है वो ये है 1.7, मतलब इसको अपन 1.75 इंटू 10 की पावर माइनस थ्री ग्राम लिख सकते हैं। तो ये 1.75 इंटू 10 की पावर माइनस थ्री ग्राम हो जाएगा। And as per the option, option B correct है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। कंसेप्ट क्लियर हुआ? तो हमने सिंपल खेल क्या करना था, हमने देख लिया भैया 56 ग्राम, अ, एफई जो है वो 392 ग्राम मोर सॉल्ट में निकलता है। अब एक ग्राम एफई चाहिए तो एक ग्राम एफई कितने मोर सॉल्ट से निकलेगा, 392 बाय 56। लेकिन ये एक ग्राम किसमें होगा, 10 की पावर 6 ग्राम सोल्यूशन में। तो मतलब 10 की पावर 6 ग्राम सोल्यूशन में 392 बाय 56 ग्राम मोर सॉल्ट की जरूरत है, जिससे एक ग्राम एफई निकलेगा। लेकिन फिर हमें कहा सोल्यूशन 10 की पावर 6 ग्राम है ही नहीं, सोल्यूशन तो 250 ग्राम है। तो 250 ग्राम के लिए क्या हो गया, 392 बाय 56 इंटू 250 बाय 10 की पावर 6। तो 392 बाय 56 इंटू 250 बाय 10 की पावर 6। इसको सॉल्व करा तो आपका 1750 इंटू 10 की पावर माइनस सिक्स आया, जो आप लिख सकते हो 1.75 into 10 raise to the power minus three. ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। क्लियर हो गया? So this was the first question. ये पूरे फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे स्क्रीनशॉट लेंगे। Okay, now let's move ahead, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? ओके, सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? Excess of carbon dioxide is pass through 50 ml of 0.5 molar calcium hydroxide solution. ठीक है, इट्स ml दिया हुआ है तो it should be molarity, capital M, it can not be molality, क्योंकि देखो ml दे दिया ना वॉल्यूम, तो यहां पर ये मोलारिटी होगी कैपिटल एम 0.5। ठीक है, calcium hydroxide solution, calcium hydroxide solution से उसको पास किया गया। After completion of, after completion of the reaction the solution was evaporated to dryness. Reaction के खत्म होने के बाद सोल्यूशन को इवेपोरेट किया गया, उसको ड्राई किया गया। The solid calcium carbonate was completely neutralized with 0.1 normal hydrochloric acid. Okay, जो कैल्शियम कार्बोनेट था उसको पर्टिकुलरली, uh, न्यूट्रलाइज कर लिया गया कोई एसिड से, because calcium carbonate was completely neutralized with 0.1 normal hydrochloric acid solution. We have to calculate the volume of hydrochloric acid required is. हमें यह बताना है कि कितना हाइड्रोक्लोरिक एसिड का वॉल्यूम रिक्वायर्ड हुआ होगा। ठीक है, सबसे पहले तो यह बताओ कि कार्बन डाइऑक्साइड किसमें पास कराई गई, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में। तो रिएक्शन क्या होगी, सबसे पहले तो रिएक्शन लिख लो भाई, रिएक्शन लिख लो।
So calcium hydroxide is CaOH whole twice. इसके अंदर से CO2 पास कराएंगे कार्बन डाइऑक्साइड, तो it will become calcium carbonate CaCO3, ठीक है, CaCO3 बनेगा। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड 50 ml है विथ 0.5 मोलार कंसंट्रेशन। ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है ये दे रखा है हमें कितना, 50 ml, it's 50 ml and 0.5 molarity इसकी दे, ठीक है। एक काम करते हैं, हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के पहले मोल्स निकाल लेते हैं ताकि ये पता चले इसके मोल्स कितने हैं। और इनफैक्ट मोल्स नहीं मिली मोल्स निकालेंगे क्योंकि मिलीलीटर दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, मिली मोल्स निकालेंगे, जिससे कैल्शियम कार्बोनेट के मिली मोल्स की जानकारी हो जाएगी कि इसके इतने मिली मोल्स बने। क्यों? क्योंकि as per reaction, as per reaction, जो रिएक्शन दी हुई है ये वाली, as per reaction 1 mole of, एक मोल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का will produce, will produce 1 mole of calcium carbonate, will produce 1 mole of calcium carbonate. तो एक मोल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का एक मोल कैल्शियम कार्बोनेट का प्रोड्यूस करेगा, ये रिएक्शन के हिसाब से। अब हम अपनी कंडीशन के हिसाब से देख लेते हैं हमारे पास कितने मिलीमोल्स हैं। So now millimoles of calcium hydroxide कैसे निकालते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के मिलीमोल्स? कुछ नहीं, मोलारिटी इंटू वॉल्यूम करके। मोलारिटी कितनी है, 50 into 0.5, so this comes out to be 25। किसके मिलीमोल्स होंगे? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के मिलीमोल्स होंगे 25। कंसेप्ट क्लियर हो गया? ये, ये सब हम निकाल रहे हैं वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड को निकालने के लिए, क्योंकि वॉल्यूम जो निकलेगा वो वही N one V one equal to N two V two, gram equivalents equal करके निकलेगा। लेकिन अभी हम ग्राम इक्विवेलेंट्स तक जा ही नहीं सकते क्योंकि अभी हमें कैल्शियम कार्बोनेट का कुछ भी नहीं पता। तो कैल्शियम कार्बोनेट ये पता है बस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से बना है, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के मिलीमोल्स हमें मिल गए। जितने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के मिलीमोल्स होंगे उतने ही कैल्शियम कार्बोनेट के मिलीमोल्स होंगे। So therefore millimoles of Calcium carbonate is also 25, क्योंकि ये बात हो गई थी ना भाई, जितने मोल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के उतने मोल कैल्शियम कार्बोनेट के रिएक्शन को देखकर, एक मोल कैल्शियम कार्बो, अ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का तो एक मोल कैल्शियम कार्बोनेट का, एक मोल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, एक मोल कैल्शियम कार्बोनेट का, एक एक मोल होंगे तो ये एक एक मोल हो गए। तो अगर इसके 25 मिलीमोल्स है तो इसके भी 25 मिलीमोल्स है, ये मिलीमोल्स हो गए। अब हमें पता चल गया कैल्शियम कार्बोनेट के 25 मिलीमोल्स हैं, ठीक है। अब ये 25 मिलीमोल्स पूरे तरीके से, ये 25 मिलीमोल्स पूरे तरीके से न्यूट्रलाइज हो रहे हैं बाय हाइड्रोक्लोरिक एसिड के 0.1 नॉर्मेलिटी के साथ, मतलब ये कंप्लीटली न्यूट्रलाइज हो रहा है। कहने को वो ये कर रहे हैं कि ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है इसको वो न्यूट्रलाइज कर रहे हैं, बोले तो कह लो रिएक्शन करवा रहे हैं किसके साथ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, और कहने कंप्लीटली रिएक्ट कर रहा है, कंप्लीटली न्यूट्रलाइज हो रहा है। अब हमें यह पता है कि अगर ये कंप्लीटली एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर पा रहे हैं तो इसका मतलब इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स के इक्वल होंगे। मतलब मोटा मोटा यही हुआ। क्या हुआ मतलब कि gram equivalents of calcium carbonate will be equal to gram equivalents of HCl। और इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे मान लो N1V1 से, इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे इसकी नॉर्मेलिटी और इसके वॉल्यूम से, लेकिन जो भी ग्राम इक्विवेलेंट्स होंगे वो सेम होंगे। और ये हमेशा हर रिएक्शन के पे लागू होता है कि भैया जो ग्राम इक्विवेलेंट्स होते हैं वो हमेशा सेम होते हैं। दो, दो चीजें अगर रिएक्ट कर रही हैं ए और बी, मान लो कैल्शियम हाइड्रो कैल्शियम कार्बोनेट और HCl रिएक्ट कर रहे हैं, तो A calcium carbonate B HCl, तो इनके मोल सेम हो ना हो रिएक्ट करने के दौरान, सेम मास हो ना हो, मतलब सेम मास दोनों का रिएक्ट कर भी रहा हो नहीं भी कर रहा हो हम नहीं कह सकते, लेकिन ग्राम इक्विवेलेंट्स हमेशा सेम रिएक्ट करेंगे। तो ग्राम इक्विवेलेंट्स इसके सेम रिएक्ट कर रहे हैं और वो ग्राम इक्विवेलेंट्स निकालते हैं N1V1 और N2V2 करके, तो this will be N1V1 equal to N2V2। तो यहां से हमें वॉल्यूम मिल जाएगा क्योंकि नॉर्मेलिटी दी है। लेकिन दिक्कत यह है कि हमें ग्राम इक्विवेलेंट्स कैल्शियम कार्बोनेट के नहीं मालूम, निकाल लेंगे क्योंकि हमें मिलीमोल्स तो मालूम है, मिलीमोल्स तो मालूम है। अब मिलीमोल्स निकाल मालूम है तो मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल लेते हैं।
मिलीग्राम इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, किसका? कैल्शियम कार्बोनेट का, जो कैसे आता है? मिलीमोल्स को एन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, मिलीमोल्स को इसके एन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो। कैल्शियम कार्बोनेट का एन फैक्टर क्या होगा? सॉल्ट है तो प्लस टू का चार्ज कैटायन पे, तो एन फैक्टर टू हो गया। तो हम भैया निकाल लेते हैं यहां पर milligram equivalent of calcium carbonate will be equal to कितना आ गया, कितना आ गया? मिलीमोल्स कितने? 25 और एन फैक्टर कितना है? 250, 50। ये मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स आ गए और वही मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स यहां रख देंगे because this is also, this will also be equal milligram equivalents. Milligram equivalents मतलब बस यहां वॉल्यूम एमएल में आएगा जो आएगा, क्योंकि मैं मिलीग्राम लेने लग गया। ग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल है अगर लीटर है वॉल्यूम में तो, मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स है अगर मिलीलीटर है वॉल्यूम में तो, तो यहां वॉल्यूम मिलीलीटर में आएगा। तो कैल्शियम कार्बोनेट के मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स कितने आ गए? 50, मतलब ये 50 आ गया equal to N two V two. N two दे रखा है 0.1 नॉर्मल, तो 50 equal to 0.1 into V two. This implies V2 will be equal to 50 upon 0.1. 50 into 0.1 will be nothing but 500. तो 500 ml will be the final solution. According to the option C option बिल्कुल करेक्ट है because 500 centimeter cube is 500 ml. 500 centimeter cube is 500 ml. तो 500 सेंटीमीटर क्यूब हमारा आंसर आ रहा है 500, ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। संपट पड़ा आंसर कैसे निकाला? क्वेश्चंस ऐसे ही लॉजिकल आते हैं भाई, यही कंसेप्ट लगेंगे क्वेश्चंस के लिए। तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा। So this is how we can calculate this answer. Clear हो गया? कोई डाउट नहीं? एकदम क्लियर है? बिल्कुल स्क्रीनशॉट लेंगे फिर हम आगे चर्चा करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे इस पार्ट का। तो क्लियर हुआ सेकंड क्वेश्चन? दमदार क्वेश्चन था भाई, ऐसे ही क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं जो कि है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। सोडियम नाइट्रेट, सोडियम नाइट्रेट क्या होता है? NaNO3, ठीक है। Sodium nitrate is NaNO3, ठीक है। इसका मोलार मास होता है नाइट्रोजन का 14, ऑक्सीजन का 48, 52 और 23, 85। तो मोलार मास विल बी 85, ठीक है। लिख लेते हैं, मतलब ये जरूरत पड़ती है चीजों की, 85, ठीक है। Molar mass is 85 grams per mole. आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या कह रहा है? It's on reduction with zinc. अच्छा, इसको जिंक के साथ रिड्यूस किया, ठीक है, in the presence of sodium hydroxide solution. Sodium hydroxide की प्रेजेंस में ये रिड्यूस हुआ है जिंक के साथ एंड प्रोड्यूसेस अमोनिया NH3, ठीक है। तो अपन रिएक्शन पहले इसमें लिखेंगे, इसमें रिएक्शन पहले लिखनी पड़ेगी। सोडियम नाइट्रेट रिड्यूस हुआ है तो जिंक ऑक्सीडाइज हुआ होगा, तो जिंक अमोनी सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में, मतलब OH माइनस की प्रेजेंस में क्या हुआ होगा ये, बल्कि 2OH माइनस होंगे तो ये बन गया होगा ZnO2, O2 में 2 माइनस आ जाएगा plus 2H plus plus 2 electrons. ये एक रिएक्शन आएगी, ठीक है, क्योंकि दो OH माइनस NaOH से मिलेंगे, ZnO बनता है, लेकिन फिर वो H2O formation होगा, लेकिन वहां पर आपको ये दिखाना है कि ये दो इलेक्ट्रॉन अपने आप को निकालेगा, लूज करेगा। इलेक्ट्रॉन किसके द्वारा गेन होंगे? Sodium nitrate. नाइट्रेट में कौन है main? Nitrate ion NO3 minus. तो ये क्या करेगा? गेन करेगा उन इलेक्ट्रॉन को, तो it will going to gain these electrons. ये मीडियम में 2H plus plus 2 electrons gain करेगा, लेकिन यहां पर क्या बना लेगा? NO3 2H plus और 2 माइनस अमोनिया बना लेगा। तो वो कह रहे हैं पहले तो अमोनिया का फॉर्मेशन होगा NH3 plus OH माइनस, क्योंकि O और H बचेगा, और 2H2O भी बनेगा, तो ये 2H2O भी बनेगा। अब इसमें जो अमोनिया बन रहा है NH3, तो NO3 माइनस, मतलब यहां पर 8H प्लस और 8 इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। So there has to be 8H plus plus 8 electrons. तो OH माइनस एक बन गया, दो O2 माइनस बन गए, 2H2O और 6, 4 हाइड्रोजन, 5 6 7 8, 8 H प्लस इसलिए आए, ठीक है। तो ये 8 H प्लस होगा, बिल्कुल सही है, रिएक्शन पूरी सही है, बिल्कुल बैलेंस्ड है। अब इससे क्या पता चल रहा है? इससे यह पता चल रहा है कि 8 मोल्स इलेक्ट्रॉन्स लग रहे हैं एक मोल NO3 माइनस को रिड्यूस करने के लिए। सो वी हैव दिस एज कि 8 mole electrons are required to reduce, are required to reduce 1 mole nitrate ion NO3 minus. और नाइट्रेट आयन मतलब पूरा सोडियम नाइट्रेट, वो सोडियम लिखा नहीं है यहां पर, सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा बस, लेकिन ये पूरा सोडियम नाइट्रेट की बात कर रहे हैं, वो रिएक्शन में नाइट्रेट आयन बस दिखाया है। तो to reduce 1 mole NO3 minus, और वी कैन से यहां पर हम तो लिख लेते हैं कि to reduce 1 mole sodium nitrate NaNO3। हमें बताना है कितना सोडियम नाइट्रेट का मास होगा एब्जॉर्बिंग 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो 1 मोल इलेक्ट्रॉन से कितना, कितना सोडियम नाइट्रेट रिड्यूस होगा? 1 by eight mole sodium nitrate reduce होगा, NaNO3 1 by eight mole reduce होगा, 1 by eight moles. So it is 1 by eight moles. अब एक मोल का मोलर मास 85 है, so mass of वन बाय एट मोल्स कितना हो जाएगा? Mass of one by eight moles कितना हो जाएगा? 85 इंटू वन बाय एट, तो it will be somewhere around 10.5 बचेगा, तो 10.6 ग्राम, 10.6 ग्राम हमारा आंसर आएगा। ऑप्शन में है, बिल्कुल है, बी ऑप्शन में हमारा वो आंसर है, तो बी ऑप्शन हमारा फाइनल आंसर होगा 10.625 ग्राम। मैंने अप टू वन डेसिमल ही लिया है तो इट इज 10.6 ग्राम, ये हमारा फाइनल आंसर होगा जो 10.6 ग्राम आपको आंसर मिलेगा। क्लियर हो गया? तो इस तरीके के सवाल आपको देखने को मिलेंगे। ये भी अच्छा सवाल था जिसमें आपको मोल्स के फॉर्म में पूछा था। इसके लिए आपको रिएक्शन पर कमांड होनी चाहिए। रेडॉक्स रिएक्शन की रिएक्शंस होती हैं जो जिस पर बेसिकली एक्सपर्टीज हमारा होना चाहिए। तो ये ऑक्सीडेशन वाला पहला पार्ट था, ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन थी, ये रिडक्शन रिएक्शन है। तो इसमें आपको ये पता होना चाहिए कितने मोल इलेक्ट्रॉन्स कितने मोल सोडियम नाइट्रेट को रिड्यूस कर रहे हैं। तो यहाँ आठ इलेक्ट्रॉन्स थे क्योंकि एट एच प्लस आया, एट एच प्लस यहां देखकर आया, एट एच प्लस, तो आठ इलेक्ट्रॉन रिड्यूस कर रहे हैं, तो यहां पर एक मोल को रिड्यूस कर पा रहे हैं। लेकिन फिर हमें बोला गया एक मोल इलेक्ट्रॉन है, तो फिर one by eight mole nitrate ion के रिड्यूस होंगे, और वन बाय एट का हमने मास निकाल लिया क्योंकि एक मोल का मास 85 है, तो वन बाय एट का मास one by eight into eighty five होगा जो कि टेन पॉइंट सिक्स आएगा। स्क्रीनशॉट लेंगे, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Okay, now let's move to another question. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। So this will be our your question number fourth. अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट का। What volume of hydrogen gas at 273 kelvin and 1 atm pressure, STP condition है, this is all STP condition. तो 273 kelvin and 1 atm pressure, so this is all about STP condition. क्या बोला गया है, वॉल्यूम पूछा हाइड्रोजन गैस का, will be consumed in obtaining 21.6 gram of elemental boron from the reduction of boron trichloride by hydrogen. अच्छा, बोरॉन ट्राइक्लोराइड का रिडक्शन हो रहा है, BCl3 हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कर रहा है और आपको एलिमेंटल बोरॉन दे रहा है। एलिमेंटल बोरॉन मतलब B, तो फिर ये HCl ही बचेगा, तो ये HCl। Application of mole concept का ही क्वेश्चन है, बस वॉल्यूम निकालना है। लेकिन सबसे पहले इस इक्वेशन को बैलेंस करना पड़ेगा, तो बैलेंस कर लेते हैं। सबसे पहले बोरॉन एक है तो एक है, Cl कितने तीन है, वहां पर एक है तो यहां तीन कर लेते हैं, तो ये थ्री एच हो गया, यहां टू है तो three by two H two हो गया। हो गई reaction balance. Now it's a complete balanced equation. Now this is complete बैलेंस्ड इक्वेशन, ये बैलेंस्ड इक्वेशन हो गई, ठीक है। तो ये कंप्लीट बैलेंस इक्वेशन हो गई, B C L three plus three by two H two O gives B plus three H C L, ये बैलेंस्ड इक्वेशन हो गई। अब इसमें आगे और क्या, तो अब उन्होंने बोला है 21.6 ग्राम ऑफ एलिमेंटल बोरॉन चाहिए, तो आपको हाइड्रोजन गैस का कितना वॉल्यूम लगेगा। एक बात तो क्लियर है, जितना मोल्स होंगे उतने वॉल्यूम्स होंगे, याद है एवोगैड्रोज लॉ ऑफ गैशियस वॉल्यूम, यानी कि अगर तीन बाय टू मोल्स हैं तो इसके थ्री बाय टू वॉल्यूम, तो इसका वन वॉल्यूम, यूनिट वॉल्यूम। अब जो भी वॉल्यूम आएगा एक्चुअली लीटर मिलीलीटर में, तो ये जितना आएगा उसका थ्री बाय टू टाइम्स इसका लगेगा, उसका three by two times H two का लगेगा। तो अब अपन ये पता कर लेते हैं एक्चुअली बोरॉन कितने मोल्स आ रहे हैं, क्योंकि वन मोल है यहां पर तो वन वॉल्यूम है, अदरवाइज जितने मोल होंगे उतने वॉल्यूम होंगे और फिर उसका थ्री बाई टू यहां पर लगेगा। तो यहां पर पता कर लेते हैं कितने मोल्स हैं, तो मोल्स ऑफ बोरॉन, तो यहां पता कर लेते हैं, this is moles of elemental boron. Elemental boron के मोल्स निकालने हैं। मास कितना है 21.6, क्योंकि मोल्स का फॉर्मूला होता है given mass upon molar mass. Given mass कितना है 21.6 और बोरॉन का मोलर मास 10.5 समथिंग होता है, 10.6 समथिंग, क्योंकि 10 से ऊपर होता है, 10.6, 10.7, 10.8, तो ये अप्रोक्सीमेटली आपके बिल्कुल डबल हो जाएगा। तो मतलब मोल्स आ गए 2, मोल्स आ गए 2। तो फिर इसके अगर 2 मोल्स आ गए, इसके अगर 2 मोल्स आ गए तो इसके three by two into two moles आएंगे, यानी कि इसके 3 मोल्स आएंगे। और क्योंकि एसटीपी कंडीशन है जिसमें हमें पता है कि अगर एक मोल होता तो वॉल्यूम 22.4 लीटर होता at STP, but we have 3 moles, तो 3 मोल्स के लिए वॉल्यूम कितना होगा 3 into 22.4 litre, which is 67.2 litre at STP. So as per the options, B option बिल्कुल करेक्ट है, 67.2 लीटर। समझ में आया कि नहीं आया? तो दिस इज 67.2 लीटर, ये हमारा फाइनल आंसर होगा 67.2 लीटर, क्योंकि 3 मोल आ रहे हैं और हमको सिंपल मोल निकालने थे। तो रिएक्शन को हमने बैलेंस किया, बैलेंस करने के बाद हमने मोल्स देखे कि बोरॉन के कितने बन रहे हैं और बोरॉन के मोल्स बनाने के लिए हाइड्रोजन के कितने मोल्स लग रहे हैं। तो हाइड्रोजन के मोल्स पता चले 3 मोल लगे, एक मोल क्योंकि एसटीपी कंडीशन दी थी तो एक मोल की वैल्यू गैस की, कोई भी गैस हो 22.4 लीटर वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी, तो 3 मोल गैस 22.4 इंटू 3 और वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी विच इज 67.2।
स्क्रीनशॉट लेंगे, फोर्थ क्वेश्चन डन है, स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। Okay, now let's move to the fifth question. इसके बाद अगला क्वेश्चन चलते हैं जो कि होगा फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन को यहां पर देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे। Fifth question, density of 2.05 molar solution of acetic acid in water is 1.2 gram per ml। अच्छा, आपको मोलारिटी दे रखी है 2.05 और डेंसिटी दे रखी है 1.02। डेंसिटी देने का एकमात्र काम यह होता है, वॉल्यूम है तो मास में कन्वर्ट कर लो, मास है तो वॉल्यूम में कन्वर्ट कर लो। अब देखते हैं यहां क्या चाहिए। Molality of same solution is, आपसे मोलालिटी पूछिए, और याद है मोलालिटी में सॉल्वेंट का मास चाहिए, सॉल्वेंट का मास, और सॉल्वेंट का मास निकलेगा सॉल्यूशन के मास में से सॉल्यूट का मास माइनस करने पर। तो आपको सॉल्यूशन का मास चाहिए होगा, इसलिए आपको ये डेंसिटी सॉल्यूशन की टिका रखी है। ये समझो इसकी जरूरत क्यों है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन क्यों टिका रखा है, क्योंकि आपको सॉल्यूशन का मास चाहिए होगा। ठीक है, तो डेंसिटी ऑफ 2.05 मतलब हमें मोलारिटी पहले से दे रखी है, किसकी, एसिटिक एसिड की। ये बात याद रखना, एसिटिक एसिड is CH3COOH, इसका मोलार मास अगर हम देखें तो carbon 24 plus hydrogen 4 plus oxygen 32, तो it will come out to be 60 gram per mole. ये मोलार मास है इसका। ठीक है, तो मोलारिटी कितनी दे रखी है सॉल्यूशन की, molarity of solution is 2.05, molarity of solution is equal to 2.05 molar. बढ़िया, 2.05 मोलार। हमें क्या करना है, इसका मतलब पता करना है। इसका मतलब क्या होता है एक्चुअली कि 2.05 मोल्स प्रेजेंट है किसके, एसिटिक एसिड के, आर प्रेजेंट किसमें, in 1 litre of solution, solution के 1 लीटर में प्रेजेंट है। 2.05 मोल्स प्रेजेंट है 1 लीटर सॉल्यूशन में। तो पहले तो अपन एक काम करते हैं, 2.05 मोल्स का मास निकाल लेते हैं। तो मास कितना है एसिटिक एसिड का, CH3COOH का, मोल्स इनटू मोलार मास करके, क्योंकि मोल्स होते हैं given mass upon molar mass, तो मोल्स में मल्टीप्लाई कर दोगे अगर मोलार मास तो मास आ जाएगा। कितना है भाई, 2.05 इंटू मोलार मास इज 60, अभी कैलकुलेट किया तो 2.05 इंटू 60, कैलसी से सॉल्व करेंगे हम इसको। So we have this as 2.05 into 60, it comes out to be 123, 123 क्या आ गया ये ग्राम आ गया किसका, मास आ गया किसका, CH3COOH का, तो ये मास आ गया। यहां क्या दिया हुआ है, वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन, ये वॉल्यूम है, तो let's calculate mass of solution here. इधर अपन मास ऑफ सॉल्यूशन निकालते हैं, जो कैसे निकलेगा, डेंसिटी जो दे रखी है क्वेश्चन में उसको वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दो। तो डेंसिटी क्वेश्चन में कितनी दे रखी है, 1.02, और ग्राम पर एमएल में तो 1 लीटर को चेंज कर दो एमएल में तो 1000 एमएल, तो मास ग्राम में आ जाएगा 1020 ग्राम। ये आ गया आपके पास mass of solution. Mass of solution आपके सामने, एसिटिक एसिड का मास आपके सामने, तो आप सॉल्वेंट का मास निकाल लो क्योंकि मोलालिटी के लिए आपको वही चाहिए। So therefore mass of solvent, mass of solvent will be equal to क्या हो जाएगा, mass of solution minus mass of solute. Solution का मास 1020 माइनस 123, तो 1020 माइनस 123 will be equal to 897, तो 897 ग्राम आ गया। अब क्या करें, मोलालिटी निकाल लें। तो यहां पर हम कैलकुलेट करने वाले हैं molality. Molality, molarity is equal to moles upon mass of solvent, किसमें, केजी में। अगर ग्राम आ गया, क्योंकि ग्राम में ही आ रहा है, तो ऊपर 1000 का मल्टीप्लाई। तो molality is equal to moles कितने, उतने ही 2.05 अपॉन 897 इंटू 1000, तो it will become 2050 अपॉन 897। तो इसमें आंसर कितना आ जाएगा, 2050, 2050 डिवाइडेड बाय 897, 2.28। Molality is 2.28 molal और moles per KG 2.28। As per the option, option C 100% correct है, 2.28 मोल्स पर केजी और 2.28 will be the molality. तो ये बिल्कुल सही आंसर है और ये हमारा फाइनल आंसर इसका आ गया। क्लियर हो गया? So this is C option which is absolutely correct. तो मोलारिटी से मोलालिटी निकालना, हालांकि इसके लिए भी एक फॉर्मूला है मोलारिटी और डेंसिटी के टर्म्स में मोलालिटी का, बट हम फॉर्मूले रटने पे बिल्कुल यकीन नहीं करते हैं, आपको पहले भी पता है, हम लोग कंसेप्चुअली समझते हैं। तो ये कंसेप्चुअली हमने क्वेश्चन को इस तरीके से समझा है और इसी तरीके से कंसेप्चुअली क्वेश्चन को सॉल्व करना है, फॉर्मूला रट्टाफिकेशन पे नहीं जाना है। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेंगे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहां पर समाप्त हुए। अब कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की भी बात करते हैं, बट पहले आप यहां पर स्क्रीनशॉट लेंगे। ठीक है, तो क्लियर हो गए ये पांच questions, these were the important questions. लेकिन याद रखना ये क्वेश्चन का दावा नहीं करेगा एग्जैक्टली यही आएगा JEE Mains में, लेकिन जो कंसेप्ट है वो इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिहाज से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। जो कंसेप्ट हमने समझे सब में डिफरेंट कंसेप्ट से, और यही कंसेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं आपको एग्जाम्स में। अब आते हैं अपन किस पर, अगले पार्ट पर, जो कि होगा प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। यानी कि कुछ पैटर्न ये भी समझेंगे कि भाई पिछले साल, पिछले कुछ सालों में कैसा सवाल पूछा गया है आईआईटी मेंस में, या उसके अलावा और भी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स पहले चलते थे उस एग्जाम्स में क्या पूछा है, उस पर हम चर्चा करेंगे। So this is previous year questions, जिसमें पहला सवाल A I triple E 2010 में आया था, all India engineering entrance exam, बहुत टाइम पहले होता था, 2010 का ये क्वेश्चन है, बट आईआईटी मेंस लगभग इसी पैटर्न पे चलता है, तो वहां का ये क्वेश्चन है जो सिग्निफिकेंट फिगर्स के ऊपर है। चर्चा करते हैं, क्वेश्चन क्या है पहले समझेंगे। क्वेश्चन कह रहा है student performs a titration with different burettes and found titre values of 25.2 ml, 25.25 ml and 25.0 ml। ठीक है, अपन को निकालना है the number of significant figures in the average titre value. उसने एक ही एक्सपेरिमेंट बार-बार किया अलग-अलग ब्यूरेट से, तो उसको ये रीडिंग्स मिली। अब हमें बताना है कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे इसकी एवरेज वैल्यू में। तो पहले तो तुम एवरेज वैल्यू निकाल लो इसकी। एवरेज वैल्यू तो पता ही है कैसे निकलेगी, बेसिक 25.2 प्लस 25.25 प्लस 25.0 डिवाइडेड बाय 2, तो 25 25 25 75 हो गया, और 0.2 और 0.25 0.45 हो गया, तो 75.45 divided by 2। So average will come out to be कितना आएगा, uh, twenty, seventy five point four five divided by 2, 75 का आधा होता है 37.5, और 0.45 का और आधा करना पड़ेगा, तो 75.45 divided by 2 will be 37.725। So average will be, अच्छा बाय 2 क्यों करा, बाय 3 होना चाहिए ना, माय मिस्टेक, माय मिस्टेक, अरे कोई बात नहीं, तो 3 होना चाहिए ना, तो average should be with respect to 3, तो ये 3 हो जाएगा, कोई बात नहीं। सो ये divide by 3, so we have 75.45 divided by 3, क्योंकि 3 फ्रीक्वेंसी थी ना, तो, आ, इससे हिसाब से एवरेज कितना आएगा 25.15।
25.15 एवरेज आएगा। लेकिन इस एवरेज के आंसर में चार सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, दो पांच एक पांच, ये चार सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं। चार होने नहीं चाहिए, तीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स होने चाहिए, क्योंकि मिनिमम जो सिग्निफिकेंट डिजिट्स वाले नंबर है वो इसमें भी तीन है, इसमें तो खैर चार है, इसमें तीन है सिग्निफिकेंट डिजिट्स। तो तीन वाले जो होने चाहिए वो सबसे कम है। तो final answer should also follow that expression जिसमें सिग्निफिकेंट डिजिट सबसे कम होंगे। तो हमें इसको तीन सिग्निफिकेंट डिजिट तक रोकना है। अब तीन सिग्निफिकेंट डिजिट तक रोकना है तो क्या करेंगे, राउंड ऑफ करेंगे, 25.5 को ड्रॉप करेंगे, क्योंकि 5 ड्रॉप कर रहे हैं उसके बाद कुछ नहीं है, और तो इसके पहला नंबर जो होना चाहिए वो होना चाहिए इवन नंबर, तो it has to be 25.2। तो आंसर आ जाएगा 25.2 which contains only 3 significant digits. कितने सिग्निफिकेंट डिजिट्स? तीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स। तो as per the option C option बिल्कुल करेक्ट है, तीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स। हालांकि तुम राउंड ऑफ ना भी करो तो भी आंसर आ जाएगा, क्योंकि आपको पता है सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर वाला एक्सप्रेशन है तीन सिग्निफिकेंट फिगर वाला, तो फाइनल आंसर में भी तीन ही सिग्निफिकेंट फिगर होने चाहिए। बट राउंड ऑफ करके पता होना चाहिए कि 25.15 25.2 हुआ क्यों, क्योंकि तुमने पांच को ड्रॉप करा और पांच के बाद अगर कोई नंबर नहीं है तो पांच के जस्ट पहले इवन नंबर आना चाहिए, और हमने टू को डालकर इवन नंबर बना दिया, एक ऐड कर दिया वन में, तो वन प्लस वन टू हो गया। ठीक है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा थ्री, थ्री आंसर हो जाएगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लें, आई ट्रिपल ई 2010 का ये सवाल है, है तो लल्लू सवाल, लेकिन मेंस का भी पैटर्न यही रहता है, लगभग लेवल यही रहता है। स्क्रीनशॉट लेंगे एक बार इसका। ओके, आगे चलते हैं, let's move to question number two. Question number two discuss करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, JEE Mains ऑनलाइन एग्जाम का 2013 का सवाल है भाई, देख लो। ठीक है, अब थोड़ा सा रिसेंट ईयर का आ गया, 2013 ऑनलाइन एग्जाम हुआ था जो, उसका ये सवाल है। क्या है क्वेश्चन में, number of atoms in the following samples of substance is largest in. सबसे ज्यादा एटम्स किसमें सबसे ज्यादा होंगे? सबके आपको कहीं ना कहीं वेट दिए हुए हैं, तो आपको सबसे पहले सबके मोल्स निकालने हैं, क्योंकि more is the number of moles, more will be the number of particles. So number of particles, basically यहां पर एटम्स की बात कर रहे हैं, तो क्योंकि सब एलिमेंट हैं इसलिए, तो atoms will be directly proportional to number of moles. जिसके सबसे ज्यादा मोल्स उसके अंदर सबसे ज्यादा एटम्स। सिंपल, मोल्स निकालते हैं, 4 ग्राम हाइड्रोजन, मोल्स निकालते हैं, given mass upon molar mass. Moles का फॉर्मूला कौन सा यहां पर यूज होगा? मोल्स का फॉर्मूला यूज होगा कौन सा?
Given mass upon molar mass, given mass upon molar mass, ये फॉर्मूला यूज होगा। तो moles will be equal to, पहले गिवन मास कितना है 4 ग्राम, हाइड्रोजन इज 1, तो 4 मोल्स आ गए, ठीक है। इस केस में, इस केस में कितने मोल्स होंगे, मोल्स गिवन मास 70, क्लोरीन है, क्लोरीन इज 35.5, तो अप्रोक्सीमेटली 1.9 मोल्स, कम मोल्स हैं इसके, तो क्लोरीन है बिकॉज क्लोरीन गैस नहीं है, अगर क्लोरीन गैस होती तो Cl2 होता, तो 35.5 को मल्टीप्लाई करते 2 से, बट 35.5 रखेंगे तो समवेयर अराउंड 1.9 आएगा। 127 ग्राम क्लोरीन, तो मोल्स गिवन मास 127 अपॉन 127, क्योंकि इसका तो मोलार मास भी 127 होता है, कट गया, कितने मोल्स आ गए, ओनली वन, ओनली वन मोल, ठीक है। और इसकी बात करें 48 ग्राम ऑफ मैग्नीशियम, तो moles will be equal to given mass upon molar mass, given mass is 48 और मैग्नीशियम का मोलर मास इज 24, तो यू विल गेट 2 मोल्स। तो सबसे ज्यादा मोल्स किसके, 4 ग्राम हाइड्रोजन के, तो ये रेस जीत गया भाई, मतलब यही हमारा फाइनल आंसर है, क्योंकि जिसके मोल ज्यादा होते हैं, जिसके मोल ज्यादा होते हैं उसी के अंदर एटम्स भी सबसे ज्यादा होंगे। और कहीं एटम पूछना हो नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे, तो नंबर ऑफ एटम्स होंगे मोल्स इंटू एनए कर दो, तो नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए मोल्स इंटू एनए कर दो, तो नंबर ऑफ एटम्स कितने आ गए भाई, पूछा नहीं है लेकिन मैं बता रहा हूं कि अगर एटम्स भी निकालने हो तो जितने मोल उतने एनए। कितने मोल आ गए यहां, मोल कितने आ गए भाई, 4, तो 4 इंटू एन ए, एन ए की वैल्यू चाहो तो डाल दो, नहीं तो 4 एन ए डालकर आप छोड़ सकते हो, which will be number of atoms. और क्यों आया, क्योंकि 4 ग्राम हाइड्रोजन था, हाइड्रोजन था, ठीक है। तो this is about the number of moles, और इस तरीके से ये फाइनल हमारा आंसर होगा। JEE main ऑनलाइन 2013 का ये सवाल है। स्क्रीनशॉट लेते हैं, अगले क्वेश्चन पे फिर चलते हैं, स्क्रीनशॉट लेंगे पहले। Okay, let's move to the third question now. Third question जो है वो अगेन JEE main का है, 2013 ऑनलाइन एग्जाम का ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे। इंपेरिकल फॉर्मूला निकालने का कुछ क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। A gaseous hydrocarbon gives upon combustion 0.72 gram of water and 3.08 gram of CO2। अच्छा, कोई गैशियस हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन नहीं बताया कौन सा है, CXHY, उसको अगर आप कंबस्ट करते हो O2 से तो वो आपको CO2 देता है और H2O देता है। बढ़िया बात है। कितना देता है CO2?
3.08 ग्राम, ये दिया ना 3.08 ग्राम, तो ये 3.08 ग्राम देता है। और वाटर कितना देता है? 0.72 ग्राम, तो 0.72 ग्राम ये वाटर देता है। बढ़िया बात है। आपको बताना है हाइड्रोकार्बन जो है इसका इंपेरिकल फॉर्मूला क्या है, इसका इंपेरिकल फॉर्मूला आपको निकालना है, ईएफ। ठीक है, इंपेरिकल फॉर्मूला निकालते हैं। क्वेश्चन को समझेंगे। यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड और जो वाटर बन रहा है उसमें जो कार्बन और हाइड्रोजन है प्रिसाइसली वो इसी हाइड्रोकार्बन से आए होंगे, क्योंकि ऑक्सीजन तो यहां ऑक्सीजन से मिला होगा, लेकिन जो कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बन है और जो वाटर में हाइड्रोजन है वो तो इस हाइड्रोकार्बन का ही होगा। तो वो कितना मोल का होगा वो देख लेते हैं। अब हमें यह पता है कि 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में 12 ग्राम कार्बन होता है, 12 ग्राम कार्बन होता है। एक मोल है तो एक मोल कार्बन होगा। तो भैया 3.08 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में कितना होगा? 3.08 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में कितना होगा? 12 upon 44 into 3.08, this will be the gram of carbon, this will be the gram of carbon. 12 upon 44 into 3.08. तो we can use this 12 into 3.08 divided by 44, 0.84. So this is 0.84 gram of carbon. इतना ग्राम कार्बन होगा जो कहां से मिला होगा? इसी से मिला होगा, मतलब इसमें होगा वो कार्बन। तो हम पता कर लेते हैं मोल्स ऑफ कार्बन कितने, क्योंकि वही मोल सिंपल फॉर्मूला देगा ना, जितना ग्राम कार्बन वहां मिल रहा है वो उतना ग्राम यहां होगा, और जितने मोल कार्बन बन रहा है उतने मोल यहां भी होगा, इसी में तो होगा, सब कार्बन यहीं से निकला है क्योंकि। तो मोल्स पता कर लेते हैं, 0.84 divided by 12, given mass upon molar mass, 0.07। तो भैया कार्बन के मोल्स आ गए 0.07। तो moles of carbon will be equal to 0.07। बढ़िया बात है। अब ये सेम खेल किसके लिए कर लेते हैं अपन? हाइड्रोजन के लिए। तो हमें पता है 18 ग्राम वाटर में 2 ग्राम हाइड्रोजन मौजूद होता है। 18 ग्राम अगर वाटर है तो 2 ग्राम पानी होगा, और यहां वाटर कितना बन रहा है? 0.72 ग्राम। तो 0.72 ग्राम वाटर में कितना हाइड्रोजन होगा? 2 अपॉन 18 इंटू 0.72।
इतना ग्राम हाइड्रोजन होगा, इतना ग्राम हाइड्रोजन होगा। और ये हाइड्रोजन जितना भी है ये निकला हाइड्रोकार्बन से ही है। तो पता कर लेते हैं कितना हाइड्रोकार्बन निकला है, 0.72 ग्राम में कितना निकला है पता कर लेते हैं। ये कितना आ गया, ये हो जाएगा 1 और 9 और 9 8 0.08 ग्राम हाइड्रोजन मिला। Let's calculate the moles of hydrogen. Given mass upon molar mass, molar mass 1 है तो 0.08 मोल्स। तो भैया मोल्स ऑफ हाइड्रोजन मिल गया कितने, 0.08। और मोल्स ऑफ कार्बन कितने आ गए, 0.07, 0.07 ही थे, 0.07, यस। तो अब क्या करें, सिंपलेस्ट रेशियो निकाल लें। इनमें दोनों में छोटा कौन है, 0.07, तो सिंपलेस्ट रेशियो ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं यहां पर, सिंपलेस्ट रेशियो ऑफ मोल्स, क्योंकि जो मोल्स का सिंपलेस्ट रेशियो होगा उसी से तो इंपेरिकल फॉर्मूला बनेगा। तो सिंपलेस्ट रेशियो निकाल लेते हैं। इसको क्या करें, 0.08 को 0.07 जो छोटा है उससे डिवाइड करेंगे, 0.07 छोटा है, ये क्या हो गया 0.07, क्या हो गया, ये पूरा कट गया, तो ये 1 और ये पूरा कट गया, मतलब ये एट बाई सेवन बचेगा, तो this will be eight by seven. तो हाइड्रोजन इज टू कार्बन का रेशियो आ गया eight by seven is to one, ये 1 हो गया और ये एट बाई सेवन हो गया। This implies the ratio will be eight is to seven. Eight is to seven किसका है, हाइड्रोजन इज टू कार्बन। मतलब फॉर्मूला क्या बन गया, हाइड्रोकार्बन में कार्बन पहले आता है, C seven H eight, C seven H eight, तो फॉर्मूला बन गया सी सेवन एच एट का, ये फॉर्मूला बन गया, which is the simplest formula, hence it is the empirical formula. तो ये आपका इंपेरिकल फॉर्मूला बन जाएगा, दिस इज इंपेरिकल फॉर्मूला। कितना, सी सेवन एच एट, सात कार्बन है आठ हाइड्रोजन है, सात कार्बन आठ hydrogen, C seven H eight. Concept समझ में आया? सिंपलेस्ट रेशियो हमने निकाला क्योंकि ये जितने मोल्स है ये सब हाइड्रोकार्बन में, तो आपस में इनका जो रेशियो होगा वो निकाल लिया, तो इसका रेशियो वन आया, इसका एट बाई सेवन, मतलब आपस में इनका ratio eight by seven is to one आया, मतलब एट इज टू सेवन आया, क्योंकि ये सेवन यहां चला गया ना, तो एट इज टू सेवन आया। आठ पार्ट हाइड्रोजन के, सात पार्ट कार्बन के, तो कार्बन सात हाइड्रोजन आठ, C seven H eight. Option देख लेते हैं एक बार, C seven H eight, C seven H eight, बिल्कुल सही, डी ऑप्शन के पास है। तो as per the options given D option हमारा करेक्ट आंसर होगा। So this is our correct answer, D option. तो ये डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया।
Clear? So this is the correct answer for D option. इसका एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, इसका एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे पहले पार्ट का, आगे और चर्चा करेंगे। क्लियर हो गया डी ऑप्शन, ठीक है। ये दूसरे पार्ट का स्क्रीनशॉट अभी और लेंगे, दूसरे पार्ट का भी, इसमें फाइनल आंसर है क्योंकि सी सेवन एच एट, तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे। क्लियर हो गया है? सो भैया ये हो गया था प्रीवियस ईयर का थर्ड क्वेश्चन हमारे पास, जिसमें सिंपलेस्ट फॉर्मूला निकालना था, क्योंकि इंपेरिकल फॉर्मूला मतलब मोल्स निकालो और मोल्स का सिंपलेस्ट फॉर्म निकालो। याद रखना इंपेरिकल फॉर्मूला जब भी पूछ लिया मोल्स निकाल लो जुगाड़ पानी लगा के, और आपस में मोल्स का सिंपलेस्ट रेशियो से फॉर्मूला बना लो, जो सिंपलेस्ट रेशियो से फॉर्मूला बनेगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। चलो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, which is your fourth question previous year का, JEE Mains 2016 का सवाल है, 2016 का क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन देखेंगे क्या क्वेश्चन कह रहा है। At 300 Kelvin and 1 ATM, 15 ml of a gaseous hydrocarbon requires 375 ml air containing 20% O2। अच्छा, कोई 15 ml गैशियस हाइड्रो, फिर से हाइड्रोकार्बन नहीं बताया, और जब हाइड्रोकार्बन नहीं बना बताते तो हाइड्रोकार्बन अपन सी एक्स एच वाई मान लिया करेंगे, सी एक्स एच वाई अपन मान लिया करेंगे, और एटलीस्ट ये इंपेरिकल फॉर्मूला तो होगा, सिंपलेस्ट रेशियो तो होगा ही होगा ये, तो ये अपना हाइड्रोकार्बन हो गया। ये हमेशा याद रखना, आपको यही हाइड्रोकार्बन मानना है जब गैशियस हाइड्रोकार्बन या अननोन हाइड्रोकार्बन ऐसे शब्द यूज करें तो। अब उसको क्या कर रहे हैं, उसको जला रहे हैं, लेकिन जलाने के लिए 375 एमएल एयर चाहिए जिसमें 20% ऑक्सीजन होगा, तो वो 20% ही उसको जलाएगा बाय वॉल्यूम, वॉल्यूम के हिसाब से for complete combustion, complete combustion, ठीक है। तो कंप्लीट कंबशन होगा। तो एक काम करते हैं, पहले रिएक्शन लिख लेते हैं कंबशन वाली, कंबशन वाली रिएक्शन लिख लेते हैं। C X H Y plus O two react करेगा, ऑब्वियसली सी ओ टू तो बनाएगा ही और एच टू ओ बनाएगा, ठीक है, सी ओ टू बनाएगा और एच टू ओ बनाएगा। अब कितने कार्बन है यहां पर, X है, तो यहां पर भी X होने चाहिए, तो यहां पर भी X कार्बन होंगे। हाइड्रोजन कितने, Y, यहां H2 है तो यहां Y बाई टू होने चाहिए, तो Y बाई टू हो जाएंगे। और ऑक्सीजन कितने हो गए, टू एक्स और Y by two, two X और Y बाई टू, और यहां ऑलरेडी टू है तो टू एक्स की जगह it will be X plus Y by four. Clear हुआ, X plus Y by four. तो यहां कितने आएंगे, X plus Y by four oxygen होने चाहिए, O2, इतना O2 होना चाहिए, ठीक है। ये मोल्स में है, ये मोल्स है। अब ये हो गई आपकी बैलेंस्ड इक्वेशन, ठीक है, ये आपकी हो गई अब पूरी बैलेंस्ड इक्वेशन। ये जनरल होती है, जनरल बैलेंस्ड इक्वेशन कहना चाहिए। So this is your general balanced equation, general balanced equation. तो ये जनरल बैलेंस्ड इक्वेशन हो गई, ठीक है। तो ये आपकी जनरल बैलेंस्ड इक्वेशन आ गई। अब आगे क्वेश्चन में ये लिखा है कि 375 ml इसका 20%, तो मतलब इसमें वॉल्यूम पता कर लेते हैं ऑक्सीजन का कितना है, तो वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन पता चल जाएगा यहां से इस वाली रिएक्शन में। तो volume of O2 is equal to 375 ml का 20% बाय वॉल्यूम ही है ना, क्योंकि 20%, तो 20% will be 10% होता है 37.5, 37.5 का दुगना करेंगे 75, 75 ml होगा। तो आपको ऑक्सीजन का वॉल्यूम 75 ml मिलेगा, जो कि एयर के 375 ml से मिलेगा, क्योंकि एयर जब 375 लेते हो तो इसके 20% में ऑक्सीजन लगती है, इसका 20% मतलब 75 ml, ठीक है। अब क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं, इतना तो डेटा समझ में आ गया। आफ्टर कंबशन, कंबशन के बाद द गैसेस ऑक्यूपाई 330 ml। अच्छा, तो वो जो गैसेस बन रही हैं वो 330 ml occupy करती हैं, समझते। Assuming that the water formed is in liquid form, okay, पानी जो है भैया वो लिक्विड है, लेकिन तो मतलब CO2 gas है जो 330 ml में फैल रही है, और अकेली CO2 नहीं है, CO2 के साथ जो एयर का वॉल्यूम बच गया है, एयर क्योंकि इनर्ट एयर थी ना ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तो 375 में से सिर्फ 20% था, तो बाकी जो गैस थी वो भी वॉल्यूम उतना लेगी। तो एक ये वाली गैस, हमारी गैस कौन सी गैस, CO2, और एक कौन सी जो बच गई है एयर में से बाकी गैसेस O2 के अलावा, 20% O2 के अलावा जो 80% बच गई है, तो वो 80% और ये CO2 मिलकर 300 ml घेर रहे, मिलकर 330 ml घेर रहे, 330 ml। And the volumes were measured at the same temperature and pressure. The formula of the hydrocarbon is, ultimately हमें ये फॉर्मूला हाइड्रोकार्बन का बताना है, ठीक है, ठीक है, तो हमें फॉर्मूला हाइड्रोकार्बन का बताना है, बढ़िया बात है। अब इसमें एक बात और गौर करने की है कि 15 ml हमें उस हाइड्रोकार्बन का वॉल्यूम दे दिया है, और हमें पता है जो वॉल्यूम होता है वो मोल्स के बिल्कुल प्रोपोर्शन में होता है, according to Gay Lussac's law of gaseous volume. Gay Lussac's law gaseous volume का यही कहता है जितने मोल्स उतने प्रोपोर्शन में वॉल्यूम। तो अगर ये 15 ml है तो इसका volume x plus y by four into fifteen हो जाएगा, इसका वॉल्यूम फिफ्टीन एक्स हो जाएगा, इसका volume fifteen into y by two हो जाएगा। ये कंफर्म है, कंफर्म है, ठीक है। तो ये टोटल वॉल्यूम हो जाएगा। हमें फॉर्मूला निकालना है, मतलब हमें मोटे मोटे रूप में एक्स और वाई की वैल्यूज निकालनी है। कोई बात नहीं, निकाल लेते हैं। तो यहां पर समझेंगे, पहला फॉर्म तो पता है क्या है, O2 जो रिएक्ट कर रहा है वो पिछहत्तर एमएल रिएक्ट कर रहा है, तो पहली इक्वेशन तो यहां से बन जाएगी। इक्वेशन वन तो तुम्हें मिल गई, पूछो कहां से, x plus y by four multiplied by पंद्रह will be equal to seventy five, क्योंकि ये ऑक्सीजन का वॉल्यूम है, ये ऑक्सीजन का वॉल्यूम है ना, इतने मोल से ऑक्सीजन के इंटू फिफ्टीन, क्योंकि प्रोपोर्शन में चल रहा है ये, और ये पिछहत्तर एमएल हमने ऑलरेडी निकाल लिया क्योंकि उनने खुद का है तीन सौ पिछहत्तर एमएल एयर का बीस परसेंट इस्तेमाल हुआ है, तो बीस परसेंट के हिसाब से हमने निकाल लिया पिछहत्तर। ये एक इक्वेशन बन गई। इसको सॉल्व करें अगर तो ये फिफ्टीन वन जा और ये फाइव जा हो जाएगा। So this will be x plus y by four equal to five, ठीक है। Keep this as equation one, क्योंकि दो वेरिएबल्स है ना, दो अननोन्स है एक्स और वाई, तो आपके पास दो इक्वेशन तो होनी चाहिए, कम से कम एक इक्वेशन तो आई गई, एक इक्वेशन तो आई गई, ये इक्वेशन वन आ गई। इक्वेशन टू, इक्वेशन टू ये जो बोल रहे हैं ना 330 एमएल ऑक्यूपाई करेगा, तो 330 एमएल कौन ऑक्यूपाई करेगा? आफ्टर कंबशन। तो वॉल्यूम आफ्टर कंबशन कितना बोल रहे हैं? 330। After combustion is equal to 330 ml। तो भैया आफ्टर कंबशन क्या क्या बचेगा? एक तो CO2 बचेगा, क्या क्या बचेगा? एक तो CO2 बचेगा और जो गैस रिएक्ट नहीं करी है इसका 80%, 375 का एयर का, क्योंकि 20% तो रिएक्ट कर गई 75 ml oxygen के रूप में, बाकी 80% तो नहीं करी तो वो रिएक्ट करेगा। क्लियर हो गया? लेकिन एक दिमाग ये भी लगाओ, एक दिमाग आप ये भी लगाओ कि कंबशन के बाद 330 ml बचा, जबकि कंबशन से पहले कितना था? कंबशन से पहले एयर का पूरा 375 था और 15 ml CO2 का था। तो इनिशियल वॉल्यूम पहले निकाल लेते हैं। इनिशियल वॉल्यूम कितना था? इनिशियल वॉल्यूम, इनिशियल वॉल्यूम कितना था? 15 हाइड्रोकार्बन और एयर 375, तो 390 ml था। तो डिफरेंस कितने का आया? 60 ml का। ये कहां गया?
क्योंकि गैसेस हमने पहले ली थी 390 एमएल, जिसमें दो था, एक हाइड्रोकार्बन और एक एयर 375 एमएल, और बाद में बोल रहे हैं गैसेस सिर्फ 330 एमएल रह गई। तो 330 एमएल समझ में तो आ गया, CO2 बन गया और बची हुई गैस रह गई। लेकिन ये 60 एमएल कौन खा गया भैया? 60 एमएल वाटर खा गया, क्योंकि वो वाटर लिक्विड में था, तो लिक्विड का वॉल्यूम तो हो सकता है ना, और वो बचा हुआ वॉल्यूम वो खा गया। तो this is nothing but volume of water. तो यहां से आपकी सेकंड इक्वेशन बन जाएगी वॉल्यूम ऑफ वाटर से 60 एमएल से। और सेकंड इक्वेशन क्या बनेगी देखेंगे अपन। सेकंड इक्वेशन क्या बनेगी यहां पर देख लेंगे सेकंड इक्वेशन। तो सेकंड इक्वेशन क्या बनेगी, वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना आ रहा है पहले देख लें यहां पर, वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना आ रहा है, 15 इंटू वाई बाई टू, ये लिखा है 15 इंटू वाई बाई टू। तो इसका मतलब ये हो गया वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना आएगा, 15 into y by two, 15 into y by two which is equal to 60 M L, right. तो y की वैल्यू आ जाएगी यहां से, तो y will be equal to 60 into two upon 15, 15 one और फोर जा फोर टू जा एट, तो y की वैल्यू आ गई भैया 8, y की वैल्यू 8 आ गई। क्या करें इसको इक्वेशन वन में रख दे, ये इक्वेशन वन है यहां रख दे, तो x प्लस y की वैल्यू आठ बाई चार इक्वल टू पांच, आठ बाई चार इज टू, तो x की वैल्यू थ्री आ गई। क्लियर हो गया, क्योंकि x plus y by four equal to five था, x plus y by four equal to five था, now x plus y by four five के इक्वल था, तो हमने यहां क्या रखा, x plus eight by four equal to five, this implies x plus two equal to five, this implies x will be equal to three, तो x की वैल्यू थ्री आ गई। हमारा हाइड्रोकार्बन क्या था, सी एक्स एच वाई, तो क्या हो गया, सी एक्स की वैल्यू बोलेंगे थ्री, तो सी थ्री, और एच की वैल्यू एच वाई, वाई की वैल्यू आठ, तो C three H eight, this will be our hydrocarbon, so it will be C three H eight. समझ में आया? ये हमारा फाइनल आंसर होगा सी थ्री एच एट। और इसमें यही कैच था कि हमें ऑक्सीजन वाटर के वॉल्यूम से खेल करना था, वाई के लिए हमें ऑक्सीजन का वाटर का जो एमएल है वो लेना था, वाई की वैल्यू के लिए वाटर का एमएल, तो ये हमने यहां से ले लिया। ऑप्शन एक बार चेक कर लेते हैं, C three H eight, A option बिल्कुल करेक्ट है एज पर दी ऑप्शंस, क्योंकि C three H eight option A में है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। So this will be the correct answer. जो सी थ्री एच एट होगा वो होगा ऑप्शन ए, जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
क्लियर हो गया सी थ्री एच एट हमने कैसे निकाला, कैसे इस क्वेश्चन को पूरे तरीके से सॉल्व करा। तो ये आंसर होगा सी थ्री एच एट, यानी कि ये सी थ्री एच एट आपका प्रोपेन है, यानी कि वो प्रोपेन नाम की गैस थी जिसको कंबशन किया गया और ये आपको फाइनल रिएक्शन मिली। प्रोपेन नाम की गैस थी जिसका कंबशन हुआ और ये रिएक्शन देखने को मिली। एक बार इस वाले स्लाइड का स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर आगे चलते हैं। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेंगे, यहां पर फाइनल आंसर है सी थ्री एच एट, ठीक है। ओके, तो ये फाइनल आंसर है। एक बार सही से लिख देते हैं C three H eight, C three H eight, this will be the final answer. Clear to everyone? तो इस तरीके के क्वेश्चन, इस तरीके के क्वेश्चन बिल्कुल आ सकते हैं एग्जाम में, जहां पर आपको हाइड्रोकार्बन का सिंपलेस्ट फॉर्मूला पूछेंगे। तो ये स्टीशियोमेट्री से भी आ सकता है या इंपेरिकल फॉर्मूले से भी यूज करके आ सकता है। स्टीशियोमेट्री से भी यूज करके आ सकता है और इंपेरिकल फॉर्मूले से भी यूज करके बिल्कुल पूछा जा सकता है। क्लियर हो गया? Let's move to another question. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं अब अपन। ये था हमारा फोर्थ क्वेश्चन। तो let's move to the previous year का फिफ्थ और आखिरी क्वेश्चन जिसको हम यहां पर देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं जो अगेन JEE Mains 2018 का सवाल है। JEE Mains 2018 का सवाल है। तो इसको यहां पर समझते हैं। क्वेश्चन क्या रहा है? The ratio of mass percent of carbon and hydrogen of an organic compound C X H Y O Z. अच्छा, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड दे दिया, इस बार दे दिया सी एक्स एच वाई और ऑक्सीजन भी इंक्लूड कर दिया, ओ जेड दे दिया, ठीक है। इस six is to one, okay, mass percentage जो है वो कार्बन और हाइड्रोजन का है six is to one. If one molecule of the above compound CXHYOZ contains half as much oxygen as required to burn one molecule of compound CXHY, ठीक है, क्या कह रहा है वो? अगर इसके एक मॉलिक्यूल में उतने ऑक्सीजन एटम्स हैं, कितने ऑक्सीजन एटम्स हैं? हाफ ऑफ दैट जो एक मॉलिक्यूल CXHY को कंबशन के लिए चाहिए। तो CXHY को कंबशन के लिए जितने एटम्स चाहिए ऑक्सीजन के, उसके आधे इसमें है, ठीक है। Completely to CO2 and H2O, this is H2O. The empirical formula of the compound CXHYOZ is. Clear हो गया? मतलब अल्टीमेटली यहां पर भी हमें कुछ नहीं करना, X, Y और Z की वैल्यूज निकालनी है। और ये क्वेश्चन बड़े इजी होते हैं जहां ये पता हो कि क्या निकालना है अल्टीमेटली। तो X, Y और Z की वैल्यूज निकालनी है, ये चीज आ जाएगी, ठीक है। तो CXHYOZ का मास परसेंटेज दिया कार्बन और हाइड्रोजन का सिक्स इज टू वन। तो देखो X और Y तो बड़े आसान हो जाएंगे निकालना, देख लेते हैं एक बार। यहां एक टेबल बनाते हैं अपन, यहां एलिमेंट लिखेंगे, यहां उनका रिलेटिव मास लिखेंगे, आपस में जो मास हमें यहां दे रखा है परसेंटेज के हिसाब से, मास परसेंटेज, यहां उनका मास, मोलार मास लिख देंगे, मोलार मास उनका जो भी होता है। फिर हम उस मास से मोलार मास को डिवाइड करके रिलेटिव मोल्स निकालेंगे, क्योंकि दिस इज रिलेटिव मास ना, तो रिलेटिव मोल्स निकालेंगे। ठीक है, देख लेते हैं अपन एलिमेंट कौन कौन से, एक तो है कार्बन और एक है हाइड्रोजन। कार्बन का mass six is to one ratio है ना, carbon is to hydrogen, carbon and hydrogen, yes six is to one, तो ये सिक्स और वन। कार्बन का मोलार मास बारह और हाइड्रोजन का मोलार मास वन, तो रिलेटिव मोल्स कैसे आ गए? गिवन मास सिक्स बाई ट्वेल्व यानी कि वन बाई टू और zero point five, and this is one by one यानी कि वन। तो we have this as carbon के सिंपल मोल्स जीरो पॉइंट फाइव और हाइड्रोजन इज वन। तो एक काम करते हैं, सिंपलेस्ट निकालते हैं थोड़ा सा, क्योंकि zero point five is one by two ना, तो इसको टू कर लेते हैं, इसको भी टू कर लेते हैं। तो we have this as carbon is one and hydrogen is two. ये निकला कार्बन वन है, हाइड्रोजन टू है, कार्बन वन है, हाइड्रोजन टू है। और आप इसको अपने सिंपलेस्ट इंपेरिकल फॉर्मूले में एक्स और वाई मान सकते हो, क्योंकि कार्बन अगर एक मोल आ रहा है तो ये सिंपलेस्ट फॉर्मूले में एक्स की वैल्यू वन हो जाएगी। तो दिस इंप्लाइज एक्स की वैल्यू आप क्या कर रहे हो, वन मान रहे हो, और वाई की वैल्यू, क्योंकि हाइड्रोजन के साथ वाई लिखा हुआ है तो आप इसको वाई की वैल्यू टू मान रहे हो। ये हो गया आपका simplest ratio, provided this is an empirical formula. ये इंपेरिकल फॉर्मूला है, ठीक है। तो x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू। अभी अभी चेंजेस करने हैं हमको इसमें, अभी हमको z देखना है कि z अगर फ्रैक्शन में आएगा तो फिर सब मल्टीप्लाई करने पड़ेंगे, इसलिए आपका x1 और y2 का आंसर आपको नहीं मिलेगा। अगर मिल जाता तो आंसर वही मिल जाता, बट x1 है किसी में, किसी में नहीं है, कार्बन वन नहीं है किसी में, तो मतलब z 100% कुछ फ्रैक्शन में तो आएगा। अब z के लिए क्या दे रखा है उनने, z is the oxygen atom, और वो कह रहा है इसमें उतने ऑक्सीजन एटम में जितने जो इस मॉलिक्यूल में होंगे CXHY को जलाने के लिए, उसके आधे। तो पहले तो पता कर लेते हैं CXHY को जलाने के लिए ऑक्सीजन एटम्स कितने चाहिए, CXHY को जलाने के लिए ऑक्सीजन एटम्स कितने चाहिए। तो यहां पर एक अलग से इक्वेशन बनानी पड़ेगी CXHY को जलाने के लिए। अब अपन CXHY को जला रहे हैं और पता कर रहे हैं इसमें कितने ऑक्सीजन एटम्स लगेंगे। तो पहले तो जनरल इक्वेशन CXHY जलेगा तो CO2 बनेगा और H2O बनेगा।
और बैलेंस करेंगे तो सी एक्स है तो यहाँ एक्स आ जाएगा, हाइड्रोजन के वाई एटम्स हैं तो यहाँ वाई ऑलरेडी टू है तो वाई बाय टू आ जाएगा ताकि मल्टीप्लाई करके वाई आए। ऑक्सीजन कितने हो गए, टू एक्स और वाई बाय टू, यहाँ ऑलरेडी, तो ये हो जाएगा x plus y by four. अभी पिछली, पिछली इक्वेशन में लिखा था हमने, ये पिछली इक्वेशन में लिखा था, तो this will become x plus y by four, इतने हो जाएंगे कौन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन O2 के मोल्स, O2 के मोल्स। तो इसमें ऑक्सीजन एटम्स कितने होंगे, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स, ये तो O2 के मोल्स हैं, ये O2 के मोल्स हैं, क्या O2 के मोल्स हैं, x plus y by four. हमें ऑक्सीजन एटम पता करना है तो आपको two into x plus y by four into Na, Na करना चाहिए एवोगैड्रोस के लिए, बट वो Na ultimately cut जाएगा, तो हम इसको ही एक मॉलिक्यूल के हिसाब से मान लेते हैं। तो एक इतने मॉलिक्यूल्स होते तो ऑक्सीजन के एटम्स कितने होते, two into this much atoms होते। अगर we consider this to be a molecule rather than mole, तो Na तक नहीं जाना पड़ेगा, आप इसको इतने मॉलिक्यूल मान लो और एक मॉलिक्यूल में दो ऑक्सीजन एटम है तो इतने मॉलिक्यूल में इतने इंटू टू ऑक्सीजन एटम्स होंगे। तो ये ऑक्सीजन एटम्स आ गए, तो कितने आ गए ये टू टू एक्स, या इसको ऐसे लिखा रहने दो, इसको ऐसे लिखा रहने दो, two into x plus y by four, ठीक है। अब क्या रहा है हमारे C X H Y O Z में, हमारे मेन हाइड्रोकार्बन जो C X H Y O Z है उसमें इस ऑक्सीजन एटम के आधे ऑक्सीजन है, तो इसमें जो नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स आएंगे इसमें वो इस वाले में जितने लग रहे थे उसके आधे लगेंगे। इस वाले में कितने लग रहे हैं, इतने लग रहे हैं, इसके आधे लगेंगे। तो one by two of two into x plus y by four इतने लगेंगे। अब क्या करें, मैंने इसलिए टू को मल्टीप्लाई नहीं किया, समझ में आया, टू और टू कट गए, तो कितने नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स लग गए यहां पर, तो in this number of oxygen atoms कितने लग गए, नंबर ऑफ एटम्स किसके, ऑक्सीजन के, इंश्योर करना यहां ऑक्सीजन की बात चले, कितने लग गए, x plus y by four, और जितने ऑक्सीजन एटम्स लग रहे हैं उसको हमने z से डिनोट किया है, ये z से डिनोट किया है, तो z is equal to x plus y by four, तो z is equal to x plus y by four, z equal to x की वैल्यू हमने पहले क्या रखी है, x की वैल्यू इज वन, 1 plus y की वैल्यू इज, y की वैल्यू, y की वैल्यू इज 2, तो y की value is 2 by 4, so this will become 1 by 2, 1 by 2 is 0.5 plus 1, z आ गया 1.5, और मैंने कहा था 100% फ्रैक्शन में, तो z की वैल्यू 1.5। सो नाउ वी हैव, इधर देखेंगे, now we have x as 1, y as 2 and z as 1.5। तो इस हिसाब से फॉर्मूला हो जाता C one H two O one point five, but we can not write moles in fraction, तो will multiply everything with 2. So we get, get new values of x as 2, y as 4, मतलब this will be, यहां पर मल्टीप्लाई होगा, माय मिस्टेक, यहां मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, यहां मत करना। तो x2, y4 and z will be equal to 3. So according to this, the new hydrocarbon will be C two H four O three. C two H four O three. Carbon will become twice, hydrogen will also become twice, तो 4 हो जाएगा, oxygen will also be twice, तो 1.5 का 2 यानी कि 3। ये हमारा आंसर होगा 100%। C two H four O three, this will be our answer. Concept clear हुआ? So this will be our answer. Option check कर लेते हैं एक बार। C two H four O three, C two H four O three as per the options given, D option बिल्कुल करेक्ट है। ये हमारा आंसर हो गया। संपट पड़ी क्या बात, ये हमारा आंसर हो गया। तो अगेन वही इंपेरिकल फॉर्मूला सिंपलेस्ट रेशियो वाला है, बस इसमें एक ना ऑक्सीजन के लिए आपको एक कैच दे दिया था, ये बोल दिया था कि भैया एक और हाइड्रोकार्बन जला रहे हैं, उसमें जितने ऑक्सीजन एटम लगते हैं उसके आधे इसमें लगेंगे, तो हमने उसमें पता कर लिया उसमें कितने लगेंगे, उसके आधे निकालकर z के बराबर कर दिया। X और y हमने ऑलरेडी पहले इस डेटा से निकाल लिया था, तो z जो था वो x और y के टर्म्स में ही निकला, तो बड़ा आसान हो गया उसको निकालना। फिर फिर अल्टीमेटली z फ्रैक्शन में आ रहा था तो हमने होल नंबर में कन्वर्ट कर दिया किसी एक सुइटेबल नंबर से सबको मल्टीप्लाई करके। याद करना वो नंबर सभी से मल्टीप्लाई होगा, ऐसे नहीं z 1.5 है तो इसको दुगना कर दो, 3 कर दो, नहीं, रेशियो उनका आ रहा है उस हिसाब से, तो अगर 2 मल्टीप्लाई होगा तो सबके प्रपोर्शन में होगा, वो सभी के प्रपोर्शन में मल्टीप्लाई होगा। क्लियर हो गया? स्क्रीनशॉट ले लें फिफ्थ क्वेश्चन का, ये वाले पार्ट का। ओके, सेकंड पार्ट का भी ले लें इसके, ये सेकंड, uh, स्लाइड का।
ओके, तो यहां पर हमारा पूरा कंप्लीट होता है पार्ट, जो कि 100% आपका डे वन का some basic concepts of chemistry का पूरा एक चैप्टर था, जिसमें हमने थ्योरी भी देखी है, क्विक कंसेप्ट समझे, इसके अलावा इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हमने समझे कंसंट्रेशन टर्म्स के, इसके अलावा हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करें और हमने सॉल्व करें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। सो बिल्कुल किल शॉट के 40 डे कोर्स का ये डे वन का था, जिसमें some basic concepts of chemistry आपको मिला है। अब आगे आपको डे टू वाला पार्ट जो मिलेगा वो अगले चैप्टर का होगा। प्लानर आपके साथ शेयर हो चुका है। प्लानर आपको 100% वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो एक लिंक दिया हुआ है ड्राइव का, वहां पर आपको प्लानर इसका मिल जाएगा। तो पूरे प्लानर्स आपको वहां पर मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि इसी तरीके से आप Magnet Brains को सपोर्ट करते रहेंगे, और अगर कोई लेक्चर आप मिस कर रहे हो तो magnetbrains.com पर आकर आप विजिट करके वो लेक्चर्स देख सकते हो। क्योंकि क्या होता है, जब आप यूट्यूब पर देखते हो तो यूट्यूब पर आपको, अ, लेक्चर्स सारे टॉपिक जो आप सर्च करते हो वो तो मिल जाता है, लेकिन आपको ये नहीं पता रहता कि इस टॉपिक से पहले और बाद में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, क्योंकि there are so many topics which are interconnected, आपस में बहुत कनेक्टेड टॉपिक्स रहते हैं। तो केमिस्ट्री में जब कनेक्टेड टॉपिक्स पढ़ते हो तो फ्लो बनता है, मजा आती है पढ़ने में, तो वो मिस आउट ना हो, इसके लिए आप Magnet Brains आ सकते हो। यहां पर आपको क्या करना है, www.magnetbrains.com पर आना है, IIT JEE के सेक्शन में आपको जाना है। जैसे ही आप IIT JEE के सेक्शन में जाओगे आपको सारे फैकल्टी के यहां पर कोर्सेस दिखेंगे, मेरा कोर्स भी दिखेगा। वॉच नाउ का बटन दबाओगे तो सारे चैप्टर वाइज आपको लिस्टिंग यहां पर मिलेगी, पूरे चैप्टर वाइज लिस्टिंग यहां पर मिलेगी। यहां पर आपको डीपीपीज भी मिलेंगी, पीडीएफ्स भी मिलेंगी, सभी कुछ मिलेगा जो एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यहां पर आपको लेक्चर के ड्यूरेशंस और नंबर ऑफ लेक्चर्स मिलेंगे ताकि आप पूरा प्लानिंग कर सको, पूरा प्लान आउट कर सको। साथ ही आपको रेगुलर जो JEE के सेशंस चल रहे हैं, रेगुलर JEE के सेशंस, यहां पर आपको प्रॉपर वीडियोस उसके मिलेंगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो बिल्कुल एचडी क्वालिटी में वीडियो प्ले होगा, और साथ में रेगुलर IIT JEE का और NEET के दोनों के आपको सेशंस जो मिल रहे हैं वो आपको यहां पर मिल रहे हैं, ठीक है। तो जितने स्टूडेंट्स हैं जो एक साल दो साल के लिए अपने आप को प्रिपेयर करना चाहते हैं वो रेगुलर वीडियोस देखें। जितने स्टूडेंट्स अभी कुछ टाइम में ही प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अगले महीने, दो महीने, तीन महीने में उनका एग्जाम से, तो वो ये वीडियोस बिल्कुल देखें जिसमें हम लोग किल शॉट 40 डेज का कोर्स लेकर आए IIT JEE के लिए, प्रिसाइसली jee chemistry के लिए। इसमें हम क्वेश्चंस भी सॉल्व करवाएंगे और रेगुलर बैचेस में हमारी डीपीपीज भी आपको मिलेंगी और डीपीपीज का वीडियो सोल्यूशन भी आप तक मिलेगा। इतना ही नहीं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज होगी, चैप्टर वाइज टेस्ट होंगे, weekly live doubt clearing sessions होंगे, आपके मोटिवेशनल सेशंस होंगे, नोटिफिकेशंस वाले सेशंस होंगे, मतलब कंप्लीट पैकेज होगा IIT JEE और NEET की प्रिपरेशन का। ये एक वन स्टॉप सोल्यूशन होगा। मतलब वो है ना कि भाई किसी के पेड कोर्स में भी जो चीजें नहीं मिलती उससे ज्यादा चीजें आपको Magnet Brains पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। तो इसी तरीके से Magnet Brains से को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें, Magnet Brains के साथ अपनी पढ़ाई जारी रखें। Stay connected, stay educated. Thank you.